चैप्टर का नाम है thermal properties of matter. So बहुत अमेजिंग सा चैप्टर है, अगर टाइम मिले तो इस चैप्टर को समझाने जाऊं तो बहुत ही मजा आ जाएगा आप लोगों को समझने में भी और मुझे समझाने में भी। थर्मल एक्सपेंशन ये है कि जैसे तुम heat दोगे, जैसे heat देखो, heat क्या है, heat is a form of energy, और एनर्जी देने से क्या होता है सब्सटेंस के साथ, उसका टेम्परेचर राइज करता है, ठीक है। डेल्टा एल जो हो जाएगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा इसकी इनिशियल लेंथ जो कि एल नॉट है अल्फा पे और डेल्टा टी पे। बिल्कुल सही बोला अगर आपने ये समझा तो। और चौथा होता है जो कि thousands and lakhs of degree centigrade पे एग्जिस्ट करता है, जो कि कहलाता है प्लाज्मा स्टेट, जब पूरा स्ट्रक्चर ऑफ एटम ही टूट जाता है। कि radiation किस वजह से होता है, radiation uh, के कुछ लॉज हैं। अब radiation का बोलना है कि energy is emitted by every object in the universe and this energy travels in space just like light. All bodies radiate thermal radiation at all temperature. Her temperature पे हर बॉडी थर्मल radiation एमिट करती है। तो अभी हमने जस्ट पढ़ा कि जीरो केल्विन से ऊपर होना चाहिए। NEET 2021 में आप बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और ये उस मेथड से थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से मैं बताऊंगा, चलो देखते हैं कि अगर when a body is heated it emits radiations of all wavelength. जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर किसी में एनर्जी रहेगी, किसी में भी तापमान है, तो वो हर एक वेवलेंथ एमिट करता है। Hello everyone, I welcome all of you to Infinity Learn by Shri Chaitanya. क्या हाल चाल है आप लोगों के? हम बहुत ही अमेजिंग सा एक चैप्टर अभी स्टार्ट करने वाले हैं कुछ ही समय में। एंड ये चैप्टर ट्रस्ट मी गाइस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हर साल इससे एक या दो सवाल डेफिनेटली आते हैं और बहुत ही इजी सवाल आते हैं। आप इसमें अगर एनालिसिस देखोगे तो न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग से मैक्सिमम क्वेश्चन आ जाते हैं, या फिर आपका conduction से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाएगा, कैलोरीमेट्री से आ जाएगा, और बहुत ईजी लेवल के क्वेश्चंस आएंगे। और अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है तो आप बहुत आसानी से निकाल भी सकते हो, ठीक है। चैप्टर का नाम क्या है सर? चैप्टर का नाम है thermal properties of matter. Thermal properties of matter, जिसमें हम heat heat के बारे में समझते हैं, heat का conduction, convection, radiation कैसे होता है, साथ ही साथ कैलोरीमेट्री का कॉन्सेप्ट क्या है कि एक ऑब्जेक्ट को दूसरा ऑब्जेक्ट से मिक्स करोगे तो फाइनल टेम्परेचर क्या आएगा, और साथ ही साथ एक बहुत ही और इजी छोटी सी चीज होती है जो कि होती है थर्मल एक्सपेंशन, जो कि इनएविटेबल है, हर जगह होती है। सो, बहुत अमेजिंग सा चैप्टर है, अगर टाइम मिले तो इस चैप्टर को समझाने जाऊं तो बहुत ही मजा आ जाएगा आप लोगों को समझने में भी और मुझे समझाने में भी, क्योंकि इतने सारे रियल लाइफ इंसिडेंट्स हैं जिनको रिलेट करके हम इस चैप्टर को इतने धमाकेदार तरीके से समझ सकते हैं, you can never imagine. But अभी हम, क्योंकि हमारा एजेंडा क्या है, हमारा एजेंडा है NEET 2023। NEET 2023 में हमको मार्क्स लाने हैं। We need to score that 160 का बैरियर हमें टच करना है फिजिक्स में। ट्रस्ट मी इम्पॉसिबल नहीं है, हम कर सकते हैं फिजिक्स में, बहुत आराम से कर सकते हैं। और बहुत ज़्यादा हाई लेवल की मुझे इसमें एक्सपर्टीज या नॉलेज भी नहीं चाहिए। अगर मैंने एनसीईआरटी कर रखी है तो मैं बहुत ही आराम से वो स्कोर टच कर सकता हूं। और फिजिक्स का एक जो डर है, मैक्सिमम NEET एस्पिरेंट्स में फिजिक्स को लेके ही डर रहता है, तो एक डर है वो अवॉइड भी कर सकता हूं। कहां से करोगे, कैसे करोगे, यार आपको ज्यादा कुछ तो करना नहीं है, मुझे पता आपका समय बहुत ज्यादा कीमती है। अभी आप इधर उधर दो दो तीन तीन चार चार घंटे के सेशन देख नहीं पाओगे। आप आओ यहाँ पे एक घंटे में just have a very quick revision. आपका कोई भी स्टेज हो सकता है, हो सकता है आपको heat थोड़ा बहुत आता हो, हो सकता है heat आपको पूरा आता हो, हो सकता है heat आपको आता हो लेकिन वो कॉन्फिडेंस ना हो, और ऐसे बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं जिसकी वजह से आपका वो आने वाला क्वेश्चन जो आप सॉल्व कर सकते थे, अगर आपको सही लास्ट में सही गाइडेंस मिल जाती, एक कॉन्फिडेंस बूस्टर मिल जाता, आपको एक आइडिएशन रहता कि हाँ इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, तो ट्रस्ट मी एग्जाम में वो सवाल आप कर सकते हो। समझ रहे हो मेरी बात को? आपका कोई भी लेवल हो, आप किसी भी लेवल पे हो, आप बहुत अच्छे प्रिपेयर करके बैठे हो, आपका रिवीजन उतना अच्छा नहीं भी जा रहा है, या आप बीच में हो, आपकी कॉन्फिडेंस बिल्डिंग की कमी है, सो इन सब चीजों में क्या चाहिए हमको? इन सब चीजों में हमें रिवीजन ही तो चाहिए। हमें चाहिए कम समय में एक बहुत ही अच्छा रिवीजन मिल जाए जिसमें सारी की सारी चीजें कवर हो जाएं, और साथ ही साथ हमें यह भी आइडिया मिल जाए कि किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। और अगर इतनी सारी चीजें मिल जाएंगी तो मुझे बता दो एग्जाम क्लियर करने से कौन रोक सकता है। अभी भी टाइम है दोस्तों, अभी भी टाइम है, ट्रस्ट मी। आप जितने अभी तो देखो मैं आपको बताऊं, NEET का ट्वेल्थ का सिलेबस तो अभी स्टार्ट भी नहीं हुआ फिजिक्स में, और ट्वेल्थ में मैक्सिमम वेटेज आता है करंट, इलेक्ट्रिसिटी, सेमीकंडक्टर्स, इनसे तो आप मान के चलो शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चंस आते ही आते हैं और बहुत ही लड्डू क्वेश्चंस आते हैं। और अगर आपने वो चीज भी ढंग से अटेम्प्ट कर ली, ट्रस्ट मी एक सवा घंटे में पूरा चैप्टर रफा दफा, पूरा रिवीजन, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एनालिसिस भी। अब इतनी सारी चीजें इतने कम समय में होंगी एकदम रॉक सॉलिड तरीके से, और यही चाहिए आप लोगों को। आपको अभी तीन तीन चार चार घंटे के सेशंस मत देखो, डोंट लर्न न्यू थिंग्स, आपको जो आता है वही रिवाइज करो। पूरे सेशन में हो सकता है आपको सारी चीजें आती हो, बट वो कुछ मिसिंग और लूज एंड्स है, वो सारे लूज एंड्स हम कवर कर सकते हैं इस सेशन में। तो अब ये सारी बातें और आगे बढ़ाते हैं और सर चैप्टर की, चैप्टर के बारे में समझते हैं। तो देखो thermal properties of matter शुरू होता है सबसे पहले टॉपिक के साथ, जो कि है थर्मल एक्सपेंशन। अब थर्मल एक्सपेंशन क्या है? थर्मल एक्सपेंशन ये है कि जैसे तुम heat दोगे, जैसे heat देखो, heat क्या है? Heat is a form of energy, और एनर्जी देने से क्या होता है सब्सटेंस के साथ? उसका टेम्परेचर राइज करता है, ठीक है। सो थर्मल एक्सपेंशन ये बोलता है कि आप किसी भी बॉडी का अगर टेम्परेचर इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट करोगे तो उसके मॉलिक्यूलर, मॉलिक्यूल्स के बीच के डिस्टेंट में कुछ फर्क आता है, and because of that only होता क्या है कि जब तुम किसी सब्सटेंस को एनर्जी देते हो उसका तापमान बढ़ता है, तो उसके डायमेंशंस ऑटोमेटिकली इंक्रीज करने लगते हैं, एंड यही कहलाता है आपका थर्मल एक्सपेंशन। किसी ऑब्जेक्ट के डायमेंशंस बढ़ जाना, उसकी लेंथ बढ़ जाना, उसकी चौड़ाई बढ़ जाना, उसका वॉल्यूम एरिया ये सब बढ़ जाना, ये सब क्या कहलाता है? This is what thermal expansion is. अब थर्मल एक्सपेंशन को तीन हिस्सों में बांट लो, किस किस हिसाब में? एक बांट लो आपका कि लेंथ बढ़ रही है मात्र, दूसरा बांट लो आपका कि आपका पूरा एरिया बढ़ रहा है, और तीसरा बांट लो आपका कि उसका पूरा वॉल्यूम बढ़ रहा है। अब सर अपने मन से बांट लें, अरे नहीं, हम आसपास चीजें देखते हैं तो हम मोस्टली हम थ्री डायमेंशनल बींग्स है ना, हम थ्री डी में एग्जिस्ट करते हैं, है कि नहीं? हमारी लंबाई है, चौड़ाई है और एक विड्थ भी है, ओके, हाइट भी है। सो, जितनी बॉडीज आपको मोस्टली वन डायमेंशन दिखती है, अब देखो वन डायमेंशन बॉडी तो कायदे में होती ही नहीं है। वन डायमेंशन बॉडी का मतलब उसकी कोई विड्थ नहीं होनी चाहिए और उसकी कोई हाइट नहीं होनी चाहिए, मतलब एक स्ट्रेट लाइन। अब स्ट्रेट लाइन जैसी चीजें तो मिलती नहीं है, क्योंकि माइक्रोस्कोपिक लेवल पे जाओगे तो उसकी भी कुछ ना कुछ विड्थ, रेडियस, हाइट तो होगा। तो वन डायमेंशन का मतलब क्या है? तो वन डायमेंशन देखो, डोमिनेंट, uh, वन डायमेंशन, जैसे मैं एक रेल की पटरी की बात करूं तो रेल की पटरी एक वन डायमेंशन ज्यादा तरीके से जानी जाएगी, मतलब that's going to act like a one dimensional object rather than being a two dimensional और थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट, क्योंकि उसमें लंबाई डोमिनेट कर रही है। यहीं पे मान लो मैं एक पतली सी शीट ले लेता हूं, घर की शीट, घर के ऊपर जो एक, अ, प्लास्टिक की शीट लगाते हैं उसको ले लेता हूं। अब वो किसमें आ जाएगी सर? वो आ जाएगी आपकी एरियल एक्सपेंशन, मतलब एरिया के केस में, क्योंकि वो टू डायमेंशंस में। और वहीं मैं क्यूबॉइड, टंकी, बहुत सारी कोई भी ऐसी थ्री डायमेंशनल बॉडी स्ट्रक्चर ले लूंगा, वहां पे केस बन जाएगा वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन का। तो डिपेंडिंग अपॉन कौन सा डायमेंशन ज्यादा डोमिनेट कर रहा है, उस हिसाब से हम एरियल, लीनियर और सुपरफिशियल, ये वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन के बारे में बात करेंगे। सिंपल से एक इक्वेशन के लाइनें हैं और देखो फटाफट करते जाते हैं। तो ये बोलता है पहला कॉन्सेप्ट जो लीनियर एक्सपेंशन का, कि अगर आपके पास एक वन डायमेंशनल बॉडी है जिसकी इनिशियल लेंथ एल नॉट है, ठीक है, तुमने टेम्परेचर बढ़ा दिया, टेम्परेचर डेल्टा टी से बढ़ा दिया। अब टेम्परेचर डेल्टा टी बढ़ाने से क्या होगा, इसके डायमेंशन बढ़ जाएंगे, डायमेंशन कुछ इस लेंथ पे आ जाएगा, इस लेंथ पे आएगा मतलब इसका नया लेंथ एल हो जाएगा, ठीक है सर, ओके। अब इसका नया लेंथ एल हो जाएगा तो ये जो इनहैंस्ड लेंथ है, जो इनहैंस्ड लेंथ हुआ, इनहैंस्ड कितना हुआ, डेल्टा एल हुआ। तो कोएफिशिएंट जो लीनियर एक्सपेंशन का रूल है वो ये बोलता है कि ये जो एनहांस्ड लेंथ, ये डेल्टा एल होगा, that is going to be directly proportional to two things. पहली चीज क्या, ये पहला तो प्रोपोर्शनल रहेगा जो इनिशियल लेंथ थी एल नॉट, और दूसरा ये प्रोपोर्शनल रहेगा किसके, जितना तुमने टेम्परेचर का चेंज किया है। इन दोनों चीजों के ये प्रोपोर्शनल रहेगा। अब इन दोनों चीजों को मिला के तुम लिख देते हो और उस प्रोपोर्शनैलिटी में एक कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी मल्टीप्लाई कर देते हो, तो ये सिनेरियो आ जाता है delta L is equal to alpha L naught delta T, जहां पे एल नॉट तो ये रहा, डेल्टा टी ये रहा, और अल्फा हो जाता है तुम्हारा कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी, जिसको हम लीनियर कोएफिशिएंट ऑफ, अ, एक्सपेंशन भी बोलते हैं, ठीक है, कोएफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन भी कहा जाता है इस अल्फा को, ठीक है सर, ओके। डेल्टा एल क्या आता है, डेल्टा एल था सर मेरा एल माइनस एल नॉट, ठीक है, एल माइनस एल नॉट यहां रखोगे, एल नॉट उधर जाएगा, तो एल की value L naught plus alpha L naught delta T, या फिर फाइनली इस तरीके से भी लिख सकते हो। तो तुम्हें कौन कौन से फॉर्मुलेशन याद रखे, तुम ये दो रखे बस याद रख लो कि डेल्टा एल की जो वैल्यू होगी वो हो जाएगी alpha L naught delta T के बराबर, ठीक है। दूसरा जो फाइनल लेंथ होगी वो L naught one plus alpha delta T, इसी से आया है, लेकिन याद तुम्हें दोनों रखना, ठीक है, ओके सर, परफेक्ट, बढ़िया चीज। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट केस के बारे में जो कि है सुपरफिशियल एक्सपेंशन। अब सुपरफिशियल एक्सपेंशन या एरियल एक्सपेंशन का कॉन्सेप्ट कहां आता है, ये आता है सर टू डायमेंशनल बॉडीज में।
जहां शीट की बात कर ली आपने, सर्कुलर शीट ले ली, आ, उसके बाद फिर रेक्टेंगुलर शीट ले ली, स्क्वायर शीट ले ली, क्यूबिकल शीट, क्यूबिकल शीट नाम की कोई चीज नहीं होती। जिनको लग रहा है क्यूबिकल शीट होती है, प्लीज घर जाओ, एक क्यूब बनाओ और उसको जरा शीट के फॉर्म में समझने की कोशिश करो। क्यूब एक थ्री डायमेंशनल बॉडी है और हम यहाँ टू डायमेंशंस की बात कर रहे हैं। तो जब भी मैं एक शीट की बात करूंगा, जैसे मान लो ये रेक्टेंगुलर शीट है, अब तापमान बढ़ाने पे क्या होगा, इसका इनिशियल एरिया ए है, तापमान बढ़ाने पे क्या हुआ, इसका एरिया ऐसे बढ़ गया, इधर भी बढ़ गया, इधर भी, इधर भी, इधर भी, हर डायरेक्शन में बढ़ गया, हर डायरेक्शन में बढ़ गया। तो नया एरिया क्या आ गया, नया एरिया आ गया। सपोज करते हैं इनिशियल एल ए नॉट था और बाद में ए हो गया, ठीक है। अब यहां पे भी एरिया का इंक्रीमेंट हुआ है, बिल्कुल तापमान बढ़ा है, एरिया का इंक्रीमेंट कितना हुआ है, ए माइनस ए नॉट के बराबर, बिल्कुल सही बात। अब ये जो एरिया का इंक्रीमेंट हुआ है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किन दो चीजों के, एक तो होगा ए नॉट के और दूसरा किसके प्रोपोर्शनल होगा, दूसरा प्रोपोर्शनल होगा टेम्परेचर चेंज के। इन दोनों को साथ में लोगे तो क्या हो जाएगा, डेल्टा ए नॉट और डेल्टा टी दोनों के प्रोपोर्शनल होगा। प्रोपोर्शनलिटी हटाने के लिए कोएफिशिएंट कांस्टेंट मल्टीप्लाई करेंगे, वो कहलाता है बीटा। बीटा हो जाता है कोएफिशिएंट ऑफ एरियल एक्सपेंशन, ठीक है सर, परफेक्ट। इसको भी इसी तरीके से लिख दो, A minus A naught, A naught उधर जाएगा तो ए की वैल्यू आ जाएगी A naught one plus beta delta T. Same वैसे ही फॉर्मुलेशन है जैसे पिछले केस में था, इन दोनों को याद रखना है, वैसे यहाँ पे भी इन दोनों को याद रखना है, ठीक है, इन दोनों को याद रखना है और याद रखोगे आप, ठीक है, याद रखोगे। तीसरे पे चलते, तीसरा क्या है, तीसरा है सर मेरा क्यूबिकल एक्सपेंशन या फिर वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन, ठीक है, ओके। अब वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन में क्या होता है, वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन में सिंपल सी चीज ये होती है कि वॉल्यूम बढ़ जाती है। तो यहाँ पे मैं थ्री डायमेंशनल बॉडीज का केस लूंगा, यहाँ पे मैं थ्री डायमेंशनल बॉडीज का केस लूंगा। सपोज ये क्यूब ले ली मैंने, अब क्यूब का डायमेंशन कुछ इस तरीके से बढ़ गया, क्यूब का डायमेंशन कुछ इस तरीके से बढ़ गया, पहले वी नॉट था, बाद में वी हो गया। अब यहां पे डेल्टा वी कितना होगा, डेल्टा वी हो जाएगा v माइनस वी नॉट, और ये डेल्टा वी किस किस के प्रोपोर्शनल होगा सर, ये प्रोपोर्शनैलिटी जो होगी वी नॉट पे तो लाई करेगी, साथ ही साथ डेल्टा टी पे भी लाई करेगी, ठीक है। तो डेल्टा वी प्रोपोर्शनल होगा इनिशियल वॉल्यूम और साथ ही साथ टेम्परेचर डिफरेंस के, मान ली बिल्कुल बात। अब प्रोपोर्शनैलिटी हटाओगे, कांस्टेंट मल्टीप्लाई करोगे जिसका नाम है गामा, तो यहां से क्या केस आ जाएगा, डेल्टा वी जाएगा gamma V naught into delta T के बराबर, बिल्कुल सही बात। अब डेल्टा वी को क्या ले लेंगे, डेल्टा वी हो जाएगा आपका v minus V naught, V naught को उधर ले जाओगे तो फाइनल वॉल्यूम आ जाएगा V naught one plus gamma delta T, बिल्कुल सही बात है, एकदम सही समझ में आया। सो यहां से मैं तीन चीजें समझ चुका हूं अभी तक, कौन कौन सी, पहली समझ ली मैंने लीनियर एक्सपेंशन का केस, दूसरा एरियल, तीसरा समझ लिया मैंने वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन। तीनों एक्सपेंशन आपके सामने और आप समझ चुके हो। अब एक और फंडा होता है आइसोट्रोपिक और एनिसोट्रोपिक एक्सपेंशन का। तो isotropic expansion basically isotropic body ये होती है कि जब तुम गरमाओगे, जब तुम उस बॉडी को एनर्जी दोगे, टेम्परेचर बढ़ाओगे, तो उसके डायमेंशन एकदम बराबरी में बढ़ेंगे। मतलब अगर थ्री डायमेंशनल बॉडी है तो उसकी लंबाई, चौड़ाई और साथ ही साथ उसकी वॉल्यूम, ये जो उसके लेंथ, ब्रेड्थ और बेसिकली हाइट है वो सेम प्रपोर्शन में आगे बढ़ेंगे। चौड़ाई मतलब लंबाई, जो आपकी लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट, ठीक है, ये तीनों सेम प्रपोर्शन में बढ़ेंगे। और अगर ये तीनों सेम प्रपोर्शन में बढ़ते हैं ना, मतलब एक क्यूबॉइड है एलबीएच का, उसको मैंने गर्म किया तो उसकी लेंथ जिस प्रपोर्शन में बढ़ रही है उसी में आपकी बी भी बढ़ रही है, उसी में एच भी बढ़ रही है। ऐसी बॉडीज होती है आइसोट्रोपिक बॉडी, आइसोट्रोपिक बॉडीज, और इनमें जो गामा की वैल्यू होती है वो थ्री टाइम्स अल्फा के बराबर होती है और जो बीटा की वैल्यू होती है वो टू टाइम्स अल्फा के बराबर होती है। तो मतलब तीनों को अगर रिलेट करना है तो मैं इस तरीके से बोल सकता हूं कि बॉस अल्फा की जो वैल्यू होगी वो बीटा बाय टू के बराबर होगी और यही वैल्यू गामा बाय थ्री के बराबर होगी। ये लो, रिलेट भी कर दिया मैंने। तो तीनों कोएफिशिएंट्स रिलेटेड है, एक ही बॉडी के लिए होंगे, ये नहीं कि तुम कॉपर का ले लो और दूसरा इससे ले लो और बता दो, नहीं, इसके लिए नहीं होगा। साथ ही साथ बॉडी में भी कई कई बार देखो केसेस ऐसे रहते हैं कि वो क्लियर बताते भी नहीं है कि आइसोट्रॉपिक है कि नहीं, तो you need to assume that depending upon circumstances हम इस फॉर्मुलेशन को यूज करेंगे कि ये रिलेशन कहां वैलिड है कहां नहीं है, इसके थ्रू आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा। ओके ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, जो कि है आपका थर्मल स्ट्रेस। नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपका? Thermal stress. अब थर्मल स्ट्रेस में क्या है, थर्मल स्ट्रेस का फंडा बड़ा सिंपल सा है कि तुम सोचो तुमने यहां पे दो वॉल ले ली, दो वॉल ले ली, ठीक है, ये रही वॉल। अब इन वॉल के बीच में मैंने एक रॉड को रख दिया, ठीक है, इन वॉल्स के बीच में मैंने एक रॉड को रख दिया। अब मैं क्या कर रहा हूं, इस रॉड को मैं गर्मी दे रहा हूं, इस रॉड को मैं एनर्जी इसकी इनहेंस कर रहा हूं, इसको टेम्परेचर दे रहा हूं। एक केस स्टडी है तुम लोगों को बस थर्मल स्ट्रेस समझाने के लिए। इसको मैं एनर्जी दे रहा हूं, इसका तापमान बढ़ा रहा हूं। अब तापमान बढ़ाने से क्या होगा, इसकी लंबाई बढ़ेगी, बिल्कुल। कितनी बढ़ेगी, किस हिसाब से बढ़ेगी सर? लंबाई तो कुछ इस हिसाब से बढ़ेगी कि डेल्टा एल जो हो जाएगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा इसकी इनिशियल लेंथ जो कि एल नॉट है अल्फा पे और डेल्टा टी पे। बिल्कुल सही बोला अगर आपने ये समझा तो, बिल्कुल सही बात। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि डेल्टा एल बढ़ा नहीं पाऊंगा। क्यों नहीं बढ़ा पाऊंगा? क्योंकि देखो दोनों एंड से रिजिड सपोर्ट से है, अब रिजिड सपोर्ट को थोड़ी तोड़ देगा। तो यहां तापमान बढ़ाने से क्या होगा, एक अर्ज आएगी कि मेरी लेंथ बढ़नी चाहिए बट बढ़ नहीं पा रही, और वो ना बढ़ने की वजह से इंटरनली स्ट्रेसेस डेवलप होने लगेंगे। अब ये स्ट्रेसेस जो हैं इनका रीजन क्या है, तापमान बढ़ाने से, इसलिए वो स्ट्रेस क्या कहलाते हैं, थर्मल स्ट्रेस। समझ गए? ओके। अब ये थर्मल स्ट्रेस का क्वांटिफाई कर दो, इसकी वैल्यू निकाल दो। तो इसकी वैल्यू निकाल देता हूं। देखो थर्मल स्ट्रेस, स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेस होता है आपका वाई इंटू स्ट्रेन, है ना। जो स्ट्रेस होता है that is Young's modulus into strain के बराबर, ठीक है। तो यहाँ पे y की वैल्यू एज इट इज रखो, स्ट्रेन कितना होता, अगर इसको छोड़ देते तो डेल्टा एल होता, जो कि नहीं हो पाया, तो स्ट्रेन हो जाएगा delta L by initial length L naught, ठीक है। Delta L by L naught क्या हो रहा है, अल्फा डेल्टा टी। सो यहां से आ गया y अल्फा डेल्टा टी। ये हो गया क्या मेरा, ये हो गया मेरा थर्मल स्ट्रेस इस केस में।
समझ में आया? ये हो गया मेरा थर्मल स्ट्रेस इस केस में। लो निकाल दिया answer. Y alpha delta T होता है आपका थर्मल स्ट्रेस, ये होता है आपका थर्मल स्ट्रेस। याद रखना, याद रखोगे आप, ठीक है, याद रखना यार, बहुत इंपॉर्टेंट है। सो थर्मल स्ट्रेस की वैल्यू भी हमने निकाल दी, आई सपोज आप सभी को समझ में आई। अब हमने थर्मल एक्सपेंशन भी समझ लिया, ठीक है, ओके। आगे बताओ और क्या समझना है, और भी बता देते हैं। टेम्परेचर डेंसिटी पे क्या रोल प्ले करता है वो भी समझ लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। टेम्परेचर का डेंसिटी पे कुछ इस हिसाब का रोल प्ले होता है, rho is equal to rho naught one plus gamma delta T. One plus gamma delta T को ऊपर ले जाओ तो rho is equal to rho naught one plus gamma delta T raise to the power minus one. और अगर गामा की वैल्यू बहुत छोटी है, गामा की वैल्यू बहुत छोटी है, सो रो को मैं इस हिसाब से भी लिख सकता हूँ, rho is equal to rho naught one minus gamma delta T using binomial expansion, ठीक है। तो तुम्हें इस तरीके से याद रखना है, तुम्हें इस तरीके से याद रखना है। ये बेसिकली रिजल्ट आता है देखो मास अपॉन वॉल्यूम से। ये किससे आता है? मास अपॉन वॉल्यूम से। मास तो देखो सेम रहेगा, मैटर का मास कभी भी चेंज नहीं कर सकते तुम टेम्परेचर बढ़ा के। ये मत सोचना कि मैं बॉइल करूंगा उसको तो उसका वजन बढ़ जाएगा। Mass is something which neither of us can create और destroy. Yes, we know a method in which mass gets destroyed, it actually gets vanished in the form of, uh, in the form of energy during nuclear reaction. Nuclear reaction के समय तुम अगर, uh, देखोगे तो मास वहां पे डिसिपेट हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है एनर्जी में। Mass and energy are equal to each other, equals to MC square से, ठीक है। सो, अगर y की वैल्यू, गामा की वैल्यू बहुत कम है, गामा यहाँ पे क्या है, गामा यहाँ पे कोएफिशिएंट ऑफ वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन ही है बॉस, कोएफिशिएंट ऑफ, uh, ये क्या बोलते हैं, डेंसिटी एक्सपेंशन नहीं है या डेंसिटी रिडक्शन नहीं है, वो वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन ही है। समझ में आया? ठीक है सर, ओके। सो रो मतलब कम होगा, टेम्परेचर बढ़ाने से डेंसिटी कम होगी ऑब्वियसली। अगर तुम टेम्परेचर बढ़ा के वॉल्यूम बढ़ा रहे हो, मास सेम है, तो डेंसिटी तो कम ही होगी ना। सिंपल सा केस है यार, सोचो, थिंक अबाउट इट, होगी होगी। अब देखो यहाँ पे एक एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर क्या होता है, बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट है एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर। इसमें होता क्या है कि ठीक है सर आपने बोल दिया टेम्परेचर बढ़ाने से तो डेंसिटी कम होती है, ठीक है मान लिया हमने, ओके। एक काम करते हैं, पानी में, पानी में हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं और डेंसिटी कम होगी, राइट। बट हम देखते क्या है कि जब मैं शून्य से, जब मैं शून्य से, आ, तापमान बढ़ाना चालू करता हूं तो डेंसिटी पहले बढ़ने लगती है। देख रहे हो आप लोग, यहां पे इधर से इधर तक डेंसिटी मेरी इनहेंस हो रही है, ये वैल्यू इधर थी और ये वैल्यू इधर आ रही है, मतलब डेंसिटी मेरी बढ़ी। This is the anomalous behaviour of water कि डेंसिटी जीरो से चार के बीच में एनोमली दिखाती है, लेकिन चार के बाद प्रॉपरली गिरने लगती है, जो कि होना चाहिए, लेकिन जीरो से चार के बीच में वो एनोमली दिखाती दिखाती है। Water has a negative coefficient of volume expansion for temperature range zero degree to four degree centigrade. इसी वजह से यहां पर जब नेगेटिव डालते हो तो ओवरऑल पॉजिटिव यानी डेंसिटी बढ़ जाती है।
Therefore water contracts when its temperature rises from 0 to 4 degree centigrade and then expand when its temperature rises beyond 4 degree centigrade. Important point है, याद रखना, ये anomalous behaviour of water. Okay sir, ठीक है, इस पे आते हैं, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, एक्सपेंशन ऑफ बायोमेटालिक स्ट्रिप। अब एक्सपेंशन ऑफ बायोमेटालिक स्ट्रिप में क्या होता है, यूजेस कहाँ है इसके, बड़े मजेदार यूजेस हैं यार सही में। मैंने बोला ना ये चैप्टर अगर मुझे आ, बड़े लंबे तरीके से पढ़ाना, मैं तुम्हें इतने सारे लाइव एग्जांपल्स और फुटेजेस और ये सब एनिमेशन वगैरह दिखाऊंगा, तुम्हें मजा आ जाएगा चैप्टर पढ़ने में कि अरे यार हीट कितना प्यारा चैप्टर है। क्योंकि आप जब रिलेट कर पाते हो, और इलेवेंथ की फिजिक्स तो देखो यार, मैं सही बता रहा हूँ, इतनी प्यारी है, इतनी प्यारी है, मतलब आसपास तुम इतनी सारी चीजें देखोगे ना, सब इलेवेंथ की फिजिक्स से मैक्सिमम चीजें तो समझ में आ जाती हैं कि एक ट्राइपॉड में चार या तीन स्टैंड क्यों होते हैं, दो क्यों नहीं होते, फिर उसके बाद फोर व्हील्स क्यों होती हैं, व्हील्स का मोशन कैसे होता है, स्नूकर टेबल कैसे खेलते हैं, हवाई जहाज कैसे उड़ते हैं, इतनी सारी चीज़ें, there are so many things जो कि मतलब if you get into it, समझने में आ जाओगे तो तुम्हें तो जीवन के आनंद आ जाएंगे, सीधे सिंपल सी बात। अब देखो बायोमेटालिक स्ट्रिप का एक्सपेंशन कैसे होता है। ये पहली बात तो यूजेस कहाँ होते हैं, एक तो ऐसे ही याद रख लो, रेफ्रिजरेटर में होते हैं, उसके बाद फिर इधर होते हैं, क्या नाम है आपकी एसीज में होते हैं, जहां भी आपको ऑटोमेटिकली क्लिक चाहिए रहता है ना, ऑटोमेटिकली सर्किट कट हो जाए, वहां बायोमेटालिक स्ट्रिप का फंडा यूज होता है। गर्म करो, गर्म करने से क्या होगा, या तो वो इस डायरेक्शन में मूव करेगा या फिर उल्टे डायरेक्शन में। बेसिकली होगा क्या कि दो पॉइंट यहाँ पे हैं जिनको ये कनेक्ट करके रखा था और सर्किट चल रहा था, जैसे ही ये मूव कर गया वैसे ही सर्किट ब्रेक हो जाएगा, सर्किट ब्रेक हो जाएगा तो खत्म, फिर उसके बाद कोई करंट फ्लो नहीं होगा, करंट फ्लो नहीं होगा तो यही तो तुम्हें चाहिए कि एक टेम्परेचर पर्टिकुलरली रीच कर जाए और उसके बाद फिर सर्किट ब्रेक हो जाए। ओके, सो वहां पे ऐसे यूजेस होते हैं। अब देखो इसमें होता क्या है, दो स्ट्रिप्स रहती हैं अलग अलग मटेरियल के, अलग अलग मटेरियल मतलब उनका कोएफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन भी अलग अलग होता है। तापमान बढ़ाया, तापमान बढ़ाने से क्या हो गया, दोनों की लेंथ बढ़ेगी। अब लेंथ किस हिसाब पे बढ़ेगी, लेंथ तो बढ़ती है बॉस, मेरे को तो ये पता है डेल्टा एल जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है अल्फा के भी और डेल्टा टी के भी, ठीक है। अल्फा जहां पे होता है कोएफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन। अब जिसका ये ज्यादा होगा, क्योंकि तापमान तो दोनों का सेम ही बढ़ा रहे हो, तो जिसका ये ज्यादा होगा उसी का ये भी ज्यादा होगा, बिल्कुल सही बात। जिसका अल्फा ज्यादा होगा उसी का डेल्टा एल ज्यादा होगा। तो डिपेंडिंग अपॉन that only, जैसे मान लो ये आपका अल्फा वन है या अल्फा टू है, तो अगर alpha two is greater than alpha one, पहला केस मान लो ये है कि अल्फा टू जो है is greater than alpha one, तो केस ये होगा अल्फा टू बाहर की साइड में आ जाएगा और अल्फा वन अंदर की साइड में आ जाएगा, और on the contrary if alpha two is lesser than alpha one, तो बेसिकली कुछ इस टाइप का अरेंजमेंट हो जाता है, ठीक है। ये आपका आ जाता है अल्फा टू, ये आपका आ जाता है अल्फा वन, जहां पे अल्फा टू जो है वो छोटा हो जाता है, वो इनर साइड में आता है, क्योंकि जितना तुम सर्कल के पास रहोगे उतना छोटा तुम्हारा सरकमफ्रेंस रहेगा, ठीक है, समझ आ गया, ठीक है। सो ये फंडा, ये कॉन्सेप्ट रहता है किसका, ये कॉन्सेप्ट होता है सर बायोमेटालिक स्ट्रिप का। ओके, इस तरीके से बायोमेटालिक स्ट्रिप काम करती है, सर्किट ब्रेक कहीं भी करना हो तो उसमें काम आती है। ओके, टेम्परेचर पे कुछ इफेक्ट होता है क्या सर? सॉरी, टाइम पीरियड पे कुछ इफेक्ट होता है पेंडुलम की, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। टाइम पीरियड पे कोई इफेक्ट होता है क्या टेम्परेचर का? कैसे कैसे पता करोगे? देखो time period of simple pendulum मुझे अगर याद है तो वो होता है two pi under root of L by G, बिल्कुल सही। अब अब एक बात बताओ, लेंथ कम या ज्यादा हो सकती है टेम्परेचर बढ़ाने से? बिल्कुल, लेंथ जो है वो ज्यादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है, क्योंकि लेंथ तो बेसिकली फैक्टर करती है टेम्परेचर पे। लेंथ लेंथ का इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट तो होता है, और अगर पेंडुलम की जो बॉब और सीलिंग के बीच की जो लंबाई है वो बढ़ने लगी तो टाइम पीरियड तो बढ़ जाएगा, और वो घटने लगी तो टाइम पीरियड घट जाएगा। समझ में आया क्या हो रहा है? तो बेसिकली क्योंकि टेम्परेचर लेंथ पे डिपेंड करता है, सॉरी टाइम लेंथ पे डिपेंड करता है, तो टाइम पीरियड फ्लक्चुएट करेगा, डेफिनेटली करेगा। किस हिसाब से करेगा देख लो। तुम्हारा लेंथ जो है बेसिकली क्या है, नया लेंथ जो हो जाएगा, नया लेंथ जो हो जाएगा वो हो जाएगा L naught one plus alpha delta T, right. नया लेंथ जो हो जाएगा, मान लो नया टी डैश है तो टू पाई, नया लेंथ कितना हो गया L one plus alpha delta T, बिल्कुल सही बात, ठीक है, डिवाइडेड बाय जी। अभी two pi under root of L by G की जगह तो टी रख दो, तो टी डैश की वैल्यू आ जाएगी T one plus alpha delta T की power one by two. Binomial expand करोगे वन बाई टू इधर आ जाएगा, तो टी डैश की वैल्यू कितनी आ गई, T one plus one by two alpha delta T. Okay, तो यहां से अगर डेल्टा टी डैश निकालना है, delta T divided by initial temperature T निकालना है, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी हाफ अल्फा डेल्टा टी। देखो ये रहा, ये हो जाता है आपका चेंज कितना आता है, फ्रैक्शनल चेंज आता है हाफ अल्फा टी के, हाफ अल्फा टी के। अच्छा एक बात बताओ, अब मुद्दे की बात यह है कि अगर लंबाई बढ़ जाएगी, अगर लंबाई बढ़ जाएगी तो टाइम बढ़ जाएगा। इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब क्या होगा, मतलब वो सेम चीज, वो सेम चीज अगर तुम अब कर रहे हो, जैसे मान लो अभी एक घंटे की क्लास हो रही है, ठीक है, और मान लो लेंथ बढ़ गई, लेंथ बढ़ गई, तो अभी एक घंटे की क्लास कैसे पता चलेगी मुझे, मुझे कैसे पता चलेगी? तो होगा क्या, अगर मैं बढ़ती हुई घड़ी इस पेंडुलम के अकॉर्डिंग अगर तुम्हें एक घंटे की क्लास दूंगा तो मैं एक्चुअल एक घंटे से ज्यादा का क्लास दे रहा हूं, समझ रहे हो बात को, मैं एक्चुअल एक घंटे से ज्यादा क्लास दे रहा हूं, तो इससे मेरे साथ क्या हो रहा है, इससे मेरा लॉस हो रहा है, टाइम का लॉस हो रहा है। तो अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो मेरे साथ टाइम का लॉस होगा, और अगर मैं टेम्परेचर कम हो गया, टेम्परेचर कम हो गया तो क्या हो जाएगा, उसमें लेंथ कम हो जाएगी, लेंथ कम हो जाएगी तो अब मैं तुम्हें अगर एक घंटे की क्लास दे रहा हूं तो मैं एक्चुअल एक घंटे से कम में दूंगा, समझ रहे हो, तो यहां गेन हो जाएगा मेरे पास, ठीक है। सो ये कॉन्सेप्ट है, इस चीज को आ, समझने की कोशिश करो कि कैसे तुम्हारा लेंथ के वेरिएशन से टाइम का वेरिएशन कैसा होता है। नॉर्मली इतना डिटेलिंग में तुमसे नहीं जाएंगे, वो बेसिकली तुमसे ये पूछेंगे फ्रैक्शनल एरर बताओ, फ्रैक्शनल एरर कितनी होती है या फ्रैक्शनल चेंज कैसा आएगा तुम्हारा टेम्परेचर से time period of a pendulum के, और वहां से तुम ये चीज समझ सकते हो। ओके, ठीक है सर, बढ़िया। अब बात करते हैं, आगे चलते हैं मजेदार चीज की जो कि है कैलोरीमेट्री। अब कैलोरीमेट्री क्या होता है? कैलोरीमेट्री बड़ा सिंपल सा गेम है यार। सिंपल सा गेम ये, आ, दो किलो आइस ले ली, दो किलो पानी ले लिया और इनको मिक्स कर दिया, इसका टेम्परेचर माइनस दस, इसका अस्सी, बताओ फाइनल टेम्परेचर कितना होगा। सिंपल एज दैट, ठीक है, ये बताना रहता है। दूसरा कि सौ सौ डिग्री पे वाटर लिया, बीस डिग्री पे वाटर लिया, ये एक किलो था, वो तीन किलो था, मिक्स कर दे, बताओ फाइनल टेम्परेचर कितना होगा। तो सिंपल चीज कैलोरीमेट्री का प्रिंसिपल ये बोलता है कि जितनी भी हीट एक्सचेंज होगी भाई वो कंजर्व रहेगी, सिंपल एज that. System और सराउंडिंग के बीच में कोई एक्सचेंज ऑफ हीट नहीं हो रहा है, ऑल्दो ऐसा होता नहीं, होता ही है कुछ ना कुछ, बट हम प्रिंसिपल ऑफ कैलोरीमेट्री के अकॉर्डिंग चलेंगे तो जितनी एनर्जी ज्यादा तापमान वाला देगा उतनी एनर्जी छोटे तापमान या कम तापमान वाला ले लेगा, और कब तक ऐसा चलता रहेगा जब तक कि दोनों के टेम्परेचर सेम नहीं हो जाते, ठीक है। इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि जिसका टेम्परेचर ज्यादा है वो मात्र पांच ग्राम ही हो और जिसका टेम्परेचर कम है वो सौ किलो, वो पांच ग्राम वाला जब तक उसका टेम्परेचर ज्यादा है वो सौ किलो वाले को टेम्परेचर एनर्जी देता ही रहेगा, because energy flow is depending only and only upon the temperature difference from high temperature to low temperature. That's a fact, we can not question that, हम उसके अगेंस्ट तो जाएंगे ही नहीं। हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर हीट एनर्जी जाती है, दैट्स इट। तो ये बस ये बोलता है heat loss by the body at high temperature heat gained by the body at lower temperature के बराबर होगी, इसमें कोई क्वेश्चनिंग हमको करनी ही नहीं है, ठीक है। ओके सर, ओके। अच्छा, change of state and latent heat का फंडा समझ लेते हैं फटाफट। तो चलो जरा इसका एक पर्टिकुलर सब्सटेंस का केस लेके देखते हैं। देखो हर uh, हमारे आसपास तीन, तीन बेसिकली स्टेट्स एग्जिस्ट करती है मैटर की। सबसे पहले एक स्टेट एग्जिस्ट करती सॉलिड्स, दूसरी करती लिक्विड, तीसरी करती गैसेस, ठीक है। कोई भी सब्सटेंस, कोई भी मैटर ले लो तुम, हर एक मैटर तीन स्टेट में एग्जिस्ट करता ही करता है। पहला तो सॉलिड, दूसरा लिक्विड, तीसरा गैस। सॉलिड स्टेट में वो क्या करता है भाई? सॉलिड स्टेट तुम्हें पता ही है, आइस, जैसे वाटर का केस ले लो, आइस, लिक्विड और वाटर। ये एक नॉर्मल सा सब्सटेंस है जिसके तीनों फॉर्म में बहुत रेडिली मिल जाते हैं। आ, लेकिन हर सब्सटेंस के होते हैं, ऑक्सीजन का भी है। ऑक्सीजन भले तुम्हें दिखता नहीं क्योंकि तुम उसके बॉइलिंग पॉइंट के काफी ऊपर हो, ठीक है। उसका तुम माइनस सिक्सटी या माइनस फोर्टी पे चले जाओगे तो वो लिक्विड फॉर्म में तुम्हें ऑक्सीजन भी मिलने लग जाएगी, ठीक है। और नीचे चले जाओगे तो हो सकता है सॉलिड ऑक्सीजन तुम ऐसे गोल गोल फेंक रहे हो किसी पे, ये भैया ऑक्सीजन है, ओके, ऑल लेकिन हम सर्वाइव नहीं कर पाएंगे उस टेम्परेचर पे। तो ऑल इन ऑल मुद्दे की बात यह है कि हर सब्सटेंस के तीन मैटर तो एग्जिस्ट करते हैं और एक चौथा और पांचवा होता है। तो चौथा तो जो होता है वो होता है बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, वो तो एग्जिस्ट करता है नियर आपका जीरो केल्विन पे, ठीक है। और चौथा होता है जो कि thousands and lakhs of degree centigrade पे एग्जिस्ट करता है, जो कि कहलाता है प्लाज्मा स्टेट, जब पूरा स्ट्रक्चर ऑफ एटम ही टूट जाता है। लेकिन हमें उन दोनों से मतलब नहीं, हमें बेसिकली तीन स्टेट से मतलब रखना है और वहां पे आपका टेम्परेचर वर्सेस क्यू का हम ग्राफ देखते हैं। तो देखो एक सब्सटेंस है, मान लो वो सॉलिड स्टेट में, ठीक है, वो सॉलिड स्टेट में।
सॉलिड स्टेट से क्या किया मैंने, उसका उसे हीट एनर्जी देने लग गया, हीट एनर्जी देने लगा, उसका तापमान बढ़ेगा भाई, बिल्कुल सी बात है, सिंपल सी बात। तापमान बढ़ा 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 बढ़ा, एक पॉइंट तक आया, इतनी एनर्जी मैं ऑलरेडी उसको दे चुका हूं, इतनी एनर्जी मैं दे चुका हूं, इतनी एनर्जी देने तक उसका तापमान यहां से कहां तक बढ़ गया, इधर तक बढ़ गया, इतना तापमान बॉडी का ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है, ओके, मान लिया सर इतना टेम्परेचर हो चुका है। अब ये टेम्परेचर जो है ये बेसिकली लाई कर गया अब उसके मेल्टिंग पॉइंट पे। मेल्टिंग पॉइंट पे क्या होगा कि इस पॉइंट पे अब तुम कोई भी एक्स्ट्रा एनर्जी दोगे ना, इस पॉइंट से अगर तुम कोई भी एक्स्ट्रा एनर्जी दोगे तो वो एनर्जी उसका टेम्परेचर नहीं बढ़ाएगी, उसके मॉलिक्यूल्स को अब एक दूसरे से दूर करने में काम आएगी, मतलब उसका स्टेट चेंज करने में काम आएगी। तो यहां से अब मैं यहां तक जितनी भी एनर्जी दूंगा वो किसके काम आएगी, वो टेम्परेचर कतई नहीं बढ़ाएगी, वो पूरे सब्सटेंस को पहले उस सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट करेगी, और इसी में एनर्जी अगर खींच लोगे तो लिक्विड से सॉलिड भी कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो इस प्रेजेंट स्टेट में क्या होगा, जब तक कि पूरा एंटायरली सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट नहीं होता तब तक स्टेट चेंज होता रहेगा। उसके बाद फिर बी से सी, जब वो पूरा लिक्विड में कन्वर्ट हो गया तो बढ़िया लिक्विड का तापमान बढ़ेगा बढ़ेगा बढ़ेगा, कहां तक, उस टेम्परेचर तक जब तक उसका बॉइलिंग पॉइंट रीच नहीं कर जाता। और जैसे बॉइलिंग पॉइंट रीच करता है, इस पॉइंट के बाद, इस पॉइंट के बाद आगे तक क्या होगा, जो लिक्विड है वो गैस में कन्वर्ट होगा और गैस से वापस लिक्विड में कन्वर्ट होगा। तो लिक्विड गैस का इंटर कन्वर्जन यहां सी से डी के बीच में होता रहेगा, ठीक है, ओके। अब डी के बाद क्या होगा, डी के बाद वापस वो गैस का तापमान बढ़ता चला जाएगा, डी के बाद में गैस का तापमान वापस से इंक्रीज करता चला जाएगा। ओके, सो आई थिंक ये पूरा एनालिसिस आपको समझ में आ रहा है। अब यहां पे एनर्जी का एक्सचेंज हम कैसे क्वांटिफाई करते हैं, कैसे समझते हैं, तो देखो जब मैं इधर ओ से ए तक हूं, जब मैं ओ से ए तक हूं तो बेसिकली हीट का एक्सचेंज जो है वो delta Q is equal to M S delta T से दिखता है, जहां पे एस किसका कहलाएगा, एस कहलाएगा भाई उस सॉलिड का, उस सॉलिड का एस होगा। एस क्या होता है, एस हो जाएगा मेरा हीट कैपेसिटी, मोलर, यहाँ पे बेसिकली एम है तो यहाँ पे हो जाएगा हीट, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। अगर एन सी डेल्टा टी होता तो मोलार हीट कैपेसिटी हो जाता, ठीक है। डिपेंडिंग अपॉन तुम यहाँ पे एम ले रहे हो, सी एन ले रहे हो, उस हिसाब से एस का नामकरण हो जाता है, यहाँ पे स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी हो जाएगा। ओके सर, ठीक है, बढ़िया। फिर ए से बी के बीच में क्या होगा सर, यहाँ तो टेम्परेचर चेंज है नहीं। ए से बी के बीच में अगर मैं डेल्टा क्यू की वैल्यूएशन निकालूंगा तो वैल्यू फिर वो इस हिसाब से दिखाई जाएगी एम इंटू एल एफ, जहां पे एल एफ कहलाता है लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। यहां पे टेम्परेचर इंक्रीमेंट से नहीं, latent heat of the fusion रहेगी उस पर्टिकुलर सब्सटेंस की, अगर आइस है तो आइस की, और वहां से तुम ये समझ सकते हो कि इस पॉइंट पे हमें ये एनर्जी लेनी, मतलब कि जैसे मान लो यहाँ पे तो बेसिकली मास का गेम रहेगा ना, कि मान लो मेरे पास 100 ग्राम आइस है, अब 100 ग्राम आइस को मैं 100 ग्राम वाटर में करना है, ठीक है, तो इतनी एनर्जी दी तो भाई 100 ग्राम आइस से हो सकता है 25 या 30 ग्राम वाटर में कन्वर्ट हो चुका है। थोड़ी और एनर्जी दे दी तो 70-80 ग्राम हो गया, और पूरी यहां तक दे दी तो पूरा का पूरा 100 ग्राम आइस से वाटर में कन्वर्जन हो चुका है, ठीक है। सो ए से बी के बीच में यही होगा, कन्वर्जन होगा फ्रॉम सॉलिड टू लिक्विड। फिर बी से सी में जाएंगे तो बी से सी में क्या हो जाएगा? बी से सी में टेम्परेचर देने से, बढ़ाने से क्या होगा? वापस डेल्टा क्यू एनर्जी देने से टेम्परेचर बढ़ने लगेगा और यहाँ पे आ जाएगा M S of that liquid, M S of that liquid into delta T. इस हिसाब से आपका एनर्जी देने से टेम्परेचर वेरिएशन आएगा। सी से डी में क्या आ जाएगा? सी से डी में, सी से डी के बीच में, अ, वापस आपका लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन आएगा, तो डेल्टा क्यू की value M into L V के बराबर होगी। ओके, फिर डी से ई के बीच में, डी से ई के बीच में क्या होगा? डी से ई के बीच में जितनी तुम एनर्जी देते जाओगे डेल्टा क्यू, उससे basically M into S of that particular gas into delta T. इस हिसाब से तुम, आ, डेल्टा क्यू वहां पे निकाल सकते हो, ठीक है। सो आई सपोज मैंने सारे ही केसेस देख लिए हैं, इन इन हिसाब से हमको एनालाइज करना है, इस हिसाब से हमें, आ, फाइनल आंसर भी कैलोरीमेट्री के प्रिंसिपल भी यूज करना है, ठीक है। आओ इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, क्या बोल रहा है? Amount of water at 20 gram of 0 degree, 20 ग्राम पानी है और 0 डिग्री पे is mixed with 40 gram of water at 10 degree centigrade. Final temperature बता दो मिक्सचर का। यू बताऊंगा मैं, यू देखो कैसे बताऊंगा, सिंपल सी चीज देखो। आ, तुमने 20 ग्राम पानी लिया, तापमान कितना था? 0 डिग्री। किससे मिक्स किया? मिक्स किया तुमने 40 ग्राम पानी से, इसका क्या तापमान था? इसका तापमान था 10 डिग्री, ठीक है। और फाइनल तुमने मिक्स करके क्या बना दिया? अब भाई फाइनल मिक्स करा है, ये 20 ग्राम है, ये 40 ग्राम है, तो टोटल ग्राम कितना हो जाएगा? टोटल ग्राम हो जाएगा 60। रहेगा तो पानी ही ना, दोनों पानी थे तो पानी रहेगा, पानी पानी को मिक्स करके वेपर तो बनेगा नहीं, नहीं आ, आइस बनेगा। और फाइनल टेम्परेचर 0 से 10 के बीच में ही रहेगा, क्योंकि ये इसको देगा और ये लेगा। तो टेम्परेचर मान लेते बॉस टी बना, ठीक है, टी डिग्री सेंटीग्रेड बना, सिंपल सी चीज। अब <clears throat> एक तरीका तो ये है कि यहां मानो इधर से एनर्जी गई तो कितनी गई और वो इसके बराबर कर दो जितनी आई। और दूसरा तरीका ये है जो कि सिंपल सा है कि तुम ये बोलो कि भाई delta Q one plus delta Q two should be equal to zero. अब मुझे नहीं पता तूने एनर्जी दी, तूने दी, या तूने ली, तूने ली, जिस जिसने जो भी ली, मुझे उससे मतलब ही नहीं है। मुझे बस सिंपल से ये समझना है कि इनमें से वो मैथ्स मेरे को आंसर देगी, इसमें से किसी एक ने एनर्जी ली और किसी एक ने एनर्जी दी, ठीक है। हो सकता है इस मिक्सचर ने एनर्जी ली या दी, देखो हमें, हमें क्लियरली पता है यार कि इसने एनर्जी अब्जॉर्ब की, इसने एनर्जी, अ, अ, ये रिलीज की, but why, why to go by that? We can trust on mathematics, हम मैथ्स पे ट्रस्ट करते हैं। So delta Q one plus delta Q two will be equal to zero. अब डेल्टा क्यू वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? डेल्टा क्यू वन की वैल्यू हो जाएगी सर एम, जो कि इसका मास है, ट्वेंटी बाय थाउजेंड into M S, specific heat capacity of water, जो कि नहीं पता तो एस डब्ल्यू ही रहने दो। साथ ही साथ डेल्टा टी, तो सर फाइनल टेम्परेचर क्या है, फाइनल टेम्परेचर क्या है भाई, फाइनली ये टी पे आके रुका ना, ये 20 ग्राम यहाँ पे वो टी पे है, तो फाइनल हो गया टी माइनस इनिशियल 0, ठीक है। इसमें देखते हैं, इसमें क्या, इसमें टेम्परे-, अ, मास कितना, forty by one thousand into specific heat capacity of water into temperature यहाँ क्या है, इसमें भी टी है और इनिशियली 10 था, सो टी माइनस दस is equal to 0, simple as that, clear है। देखो हजार हजार जीरो में जाएगा, S W S W zero में जाएगा, 20 40 से 2 से जाएगा, तो फाइनली कितना बना, T plus two T minus twenty is equal to zero. तो ये कितना हो गया, three T is equal to twenty, three T is equal to twenty, यानी टी की वैल्यू कितनी आ गई, T is turning out to be six point six seven degree centigrade. ठीक है, समझ आया? तो final answer, do we have an option है क्या? हाँ जी, option number D, option number D है, तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो गया। बिल्कुल सही sir, 6.66 degree. I think सबको समझ में आ गया, बड़ा इजी सा एक्सप्लेनेशन था, यही है प्रिंसिपल ऑफ कैलोरीमेट्री, इसी हिसाब से आपको आंसर निकालना, जो भी क्वेश्चन आएगा you should look for that. Okay, I suppose किसी को भी कोई डाउट हो <clears throat> हम सेशन लेंगे जब लाइव, तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। Modes of heat transfer, heat transfer के मोड्स जरा पता करते हैं। अब क्या है हीट ट्रांसफर, <coughs> पहला था इसमें एक्सपेंशन, दूसरा था इसमें कैलोरीमेट्री, थर्ड पे आ जाते हैं जो कि है हीट ट्रांसफर के मोड, और बस खत्म। हीट इतना ही है, हीट इतना ही है, उसके बाद केटीजी है, थर्मो है। हीट में देखो मात्र इतनी सी चीजें थी, कितना इजी है। अब देखो ट्रांसफर के तीन मेथड है। सबसे पहला तो है बॉस conduction, इसके कुछ प्रॉपर्टीज देख लेते हैं फटाफट, डायरेक्ट प्रॉपर्टी से भी क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहली चीज तो conduction के लिए मीडियम रिक्वायर होता है, बिल्कुल सही। Energy is transmitted from one particle to another particle without displacement of particle, बिल्कुल सही बात है। डिस्प्लेसमेंट ऑफ पार्टिकल होता है, convection में होता है, इसमें नहीं होता। सबसे कुछ एग्जाम्पल जैसे कि यार, अ, कढ़ाई है और कढ़ाई का ये जो पैन है, अब ये पैन नॉर्मली हम अलग सब्सटेंस और ये बेसिकली वुड के बनाते हैं, बट अगर मान लो वुड के नहीं है, मेटल का ही है, कनेक्टेड है, तो यहाँ से जो एनर्जी है वो इसके थ्रू ट्रांसफर करेगी और ये इसका टेम्परेचर इतना हो जाएगा कि तुम उसे टच नहीं कर पाओ। Simple as that. Okay, so no transfer of particle takes place, that's the main thing, and it requires medium, it requires medium, that's also very important thing. Medium requirement तो convection में भी होती है, conduction में भी होती है। Look at the second one, that is conduction. It also requires medium. यहाँ एनर्जी ट्रांसफर होती है through the movement of particle of medium, जैसे दूध का गर्म होना, दूध का गर्म होना, पानी का उबलना, whenever we are using, uh, heat from the bottom. यहाँ basically, uh, motion of the particles होता है because of density change. Okay, होता क्या है कि सब्सटेंसेस, जितने भी सब्सटेंसेस हैं उनको तुम नीचे से अगर गर्मी दे रहे हो, एनर्जी दे रहे हो, ठीक है, तो एनर्जी देने से होगा क्या कि यार बेसिकली जो सबसे नीचे वाले मॉलिक्यूल्स हैं जो कि in contact with the surface है, उनकी डेंसिटी लोअर हो जाती है। अब डेंसिटी कम होने से they begin to move in the upward direction, ऊपर की तरफ बढ़ने लगते हैं लेयर बाय लेयर। ये लेयर बाय लेयर का मूवमेंट होता है और बढ़ने लगते हैं तो मॉलिक्यूल्स को एनर्जी दे देते हैं और साथ ही साथ ऊपर जाते हैं तो दूसरी लेयर आती है, वो गर्म होती है, वो भी ऊपर जाती है। तो इस तरीके से गर्म हो जाता है फ्लूइड, लिक्विड, जो भी हो सब्सटेंस, बहुत ईजिली अगर आप नीचे से एनर्जी दे रहे हो तो। जस्ट इमेजिन उसी गर्म दूध को मैं मार्च अप्रैल की गर्मी में नॉर्थ में, uh, मार्च अप्रैल की गर्मी में, सोचो राजस्थान में मार्च अप्रैल की गर्मी में मैंने रख दिया, वो दूध नहीं उतना गर्म हो पाएगा, वो 45 तक रीच करने में उसे बहुत टाइम लग जाएगा। एंड ऑन द कॉन्ट्रेरी आप you are burning it from the bottom तो बहुत जल्दी टेम्परेचर रीच कर जाता है। The sole reason is because of convection. Now the third and the most prevalent one is radiation. It does not require any medium, क्योंकि यहां जो एनर्जी का ट्रांसफर होता है that happens because of electromagnetic waves. Electromagnetic waves में जो एनर्जी है उसके थ्रू ट्रांसमिट होती है energy, no medium is required. But और ये इतना ज्यादा प्रिवेलेंट है कि तुम्हें सर्दियों में ठंड लग रही है या गर्मियों में गर्मी लग रही है, तुमने गर्म दूध रखा और वो ठंडा हो गया या आ, तुमने कोई ठंडी आइसक्रीम रखी और वो गर्म हो गई, ये सारी ही चीजें होती हैं because of radiation. Because every object, even me presently, presently मैं यहां पे हूं, my body is continuously absorbing and radiating out energy, okay, and it depends on the fact कि मैं कितनी ज्यादा एनर्जी मैं या तो अब्सॉर्ब ज्यादा कर रहा हूं या एमिट ज्यादा कर रहा हूं। अब्सॉर्ब ज्यादा कर रहा हूंगा तो ऑब्वियसली यहां पे केस ये है कि सराउंडिंग मीडिया मेरा बहुत ज्यादा गर्म है, और एमिट ज्यादा कर रहा हूंगा तो सराउंडिंग मीडिया बहुत ज्यादा ठंडा है। समझ रहे हो? दोनों ही केसेस में आप या तो ठंडा या गर्म फील करोगे टेम्परेचर। आप वो देखो, वो नॉर्मली तो हम समझ सकते हैं कि बाहर का तापमान अगर कम है तो मैं ठंडी फील करूंगा, ज्यादा है तो गर्मी फील करूंगा। बट ये होता कैसे है? ये होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation के थ्रू, ठीक है। तो आओ यार इनके बारे में जरा फटाफट थोड़ा ज्ञान ले लेते हैं, ठीक है। सबसे पहला ज्ञान, हीट ट्रांसफर कितना होता है conduction में, ठीक है। तो देखो conduction का सेम सीन बहुत इजीली आप समझ सकते हो अगर आपको करंट इलेक्ट्रिसिटी आता है तो। टेंथ तक का भी करंट इलेक्ट्रिसिटी, हालांकि यार देखो अब तो आप एग्जाम रेडी हो तो आप ट्वेल्थ का भी इलेक्ट्रिसिटी, करंट इलेक्ट्रिसिटी जानते हो, और अगर आपको आता है तो आप हीट conduction ये चुटकी में समझ जाओगे। कैसे देखो बताता हूं। वहां पे वी था पोटेंशियल डिफरेंस, आई था करंट, हीट इलेक्ट्रिक करंट, और आर था इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस। यहां पे वी की जगह क्या आ जाएगा? टेम्परेचर, पोटेंशियल डिफरेंस था, यहां पे आ जाएगा टेम्परेचर डिफरेंस। आई की जगह आ जाएगा, वहां था इलेक्ट्रिक करंट, यहां आ जाएगा हीट करंट। अब सर हीट करंट क्या होता है? हीट करंट होता है rate of flow of heat energy, मतलब dQ by dt। ओहो, वहां तो dQ चार्ज था, यहां पे Q heat energy, और यहां पे R जो है वो हो जाएगा हीट रेजिस्टेंस।
ओके सर, ठीक है। तो हीट रेजिस्टेंस वहां पे कैसे दिखाते थे? वहां पे होता था सर रो एल बाय, तो यहां पे पता है क्या हो जाएगा, यहां पे भी भाई रो एल बाय ए लिख सकते हो, लेकिन रो को यहां रेजिस्टिविटी ना लिख के हम कंडक्टिविटी में लिखते, तो रो वन अपॉन रो आपकी कंडक्टिविटी होती है। तो यहाँ पे हीट रेजिस्टेंस आर एच को मैं वन अपॉन के एल बाय ए से समझूंगा, ठीक है। बस देख लो पूरा का पूरा गेम करंट इलेक्ट्रिसिटी का है। ये तीन आपने अगर कन्वर्जन समझ लिया, और समझे तो हैं यार, हमने हमने लीनियर मोशन समझा था, फिर जाके रोटेशनल समझा था, रोटेशनल समझा लीनियर की हेल्प से था। वैसे ही हमने करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ लिया, उसकी हेल्प से ही समझेंगे। और सीरीज का कनेक्शन हो या पैरेलल का कनेक्शन हो, दोनों ही कनेक्शन समझ जाएंगे। हमें बस करंट इलेक्ट्रिसिटी आना चाहिए, सिंपल। conduction तो बाएं हाथ का खेल है मेरे। तो देखो सिंपल सी इक्वेशन लिखता हूं। यहां पे टेम्परेचर है आपका मान लो टी वन, इधर साइड पे, इधर साइड पे, इसके इस तरफ पे। यहां पे टेम्परेचर हो गया आपका टी टू, ठीक है सर। इसके थ्रू एक हीट करंट फ्लो हो रहा है जिसको H बोल दे रहा हूं मैं, और ये H की वैल्यू है delta Q by delta T, ऐसे फ्लो हो रहा है इसके थ्रू, इसके थ्रू हो रहा है, समझ रहे हो, ठीक है सर, ओके। अभी जो delta Q by delta T है H हो गया, और आ, मेरा potential difference, temperature difference, so delta T, delta T should be equal to H जो कि हीट करंट है इनटू हीट रेजिस्टेंस, मानते हो कि नहीं? Potential difference V is equal to I R है ना, वही तो लिखा है V is equal to I R, delta T potential difference is equal to heat current into heat resistance, ठीक है। अब delta T as it is रहने दो, हीट करंट को क्या लिख सकते हो, delta Q by delta T, ठीक है सर, परफेक्ट। और आर एच को क्या लिख सकते हैं, आर एच को लिख सकता हूं मैं वन अपॉन के एल अपॉन ए, ठीक है। देखो आ गई इक्वेशन, यही इक्वेशन है, इसी के लिए लोग रोते रहते हैं, यही समझ में नहीं आती। अब डेल्टा टी को भी क्या लिख सकते हो, देखो temperature T one T two भी तो दे रखा है, तो डेल्टा टी को ऐसे लिख लेते हैं, भाई देखो यहां से यहां जा रही है तो टेम्परेचर टी वन ऑब्वियसली ज्यादा ही होगा ना, और देखो गिवन भी है, आंखें तेज हो तो गिवन भी है T one minus T two, so यहां लिख लूंगा मैं T one minus T two and this is equal to my delta Q by delta T one upon K L by. समझ आया ना, समझ में आ जाना चाहिए यार, ये तो देखो सिंपल सी केस है, ये बस आपका करंट इलेक्ट्रिसिटी का एक्सटेंशन है। करंट इलेक्ट्रिसिटी को हीट में लगाओ, देखो आंसर आ जाएगा, ठीक, ओके ओके सर, आगे बढ़ाओ, थोड़ा और सब बातें करते हैं। तो यहीं पे delta Q by delta Q को मैं बोलता हूं हीट करंट, और वही लिखा है जो आप लोगों ने अभी समझा है कि delta Q by delta T को डेल्टा टी बाय, अच्छा ये कैसे समझ लिया, ओके ये बता देता हूं। ये एल को इधर ले आओगे तो delta T by delta X, वो delta T by delta X इसको बोल रहे हैं, ठीक है। डेल्टा एक्स उन्होंने लेंथ मान ली है, जो कि मैं एल ये मान रहा था, उन्होंने इसको डेल्टा एक्स मान लिया। तो डेल्टा एक्स को इधर ले आओ तो delta T by delta X equals delta Q by two into divided by K into A, और के इंटू ए को इधर मल्टीप्लाई कर दिया, वही किया, देखो के इधर एक कर दिया, delta T by delta X और डेल्टा क्यू बाय टी कर दिया। समझ में आया? <clears throat> That's what they are doing. Minus sign नहीं आएगा, माइनस साइन उन्होंने तब आ सकता है जब आप फाइनल माइनस इनिशियल कर रहे हो, तो माइनस का रेलेवेंस तब होगा जब आप टेम्परेचर इन्होंने K two minus K one लिए, ठीक है, T two minus T one. हालांकि इतनी डिटेलिंग में पता मुझे सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही होती है हीट करंट में, एनसीईआरटी की किताब में, किसी और किताब में भी, कि लैंग्वेज इतनी टफ दे रखी है, सिंपल इसको हीट करंट से ही समझना चाहिए और वही लिखना चाहिए, खत्म बात, पूरा आंसर आता है। देखो सारे क्वेश्चन बनता है, हर एक क्वेश्चन बनता है, आपको बस ये एक रजिस्टर की तरह दिखना चाहिए कि आपको दिख रहा है, अगर आंख बंद करके रजिस्टर की तरह दिख रहा है तो आप आंसर यूं निकाल दोगे, ठीक, ओके। आओ सर, इक्विवेलेंट थर्मल रेजिस्टेंस की बात करते हैं, जबकि कंडक्टर रेजिस्टर सीरीज में कनेक्टेड है। मेरे को तो कंडक्टर दिख ही नहीं रहा, मेरे को क्या दिख रहे हैं, ये रेजिस्टर दिख रहे हैं, ठीक है, आप रेजिस्टर देख लो, आप रेजिस्टर देख लो, और रेजिस्टर सीरीज में होते तो क्या आंसर आता है, ये आर वन है, ये are to है, तो इसका आंसर क्या आता है, तो आर इक्विवेलेंट तो सर मेरा आता है R one plus R two, ठीक है, आपका क्या आता है, मेरा भी यही आता है। अब ये रेजिस्टर ही दिख रहे हैं, तो यहां पे जो थर्मल, नेट थर्मल रेजिस्टेंस होगा आर नेट, वो हो जाएगा R H one heat resistance first का प्लस हीट रेजिस्टेंस सेकंड का। अब हीट रेजिस्टेंस फर्स्ट का क्या है, हीट रेजिस्टेंस फर्स्ट का सर यहाँ पे रेजिस्टेंस मेरा, मैं तो समझता था रो एल बाय, लेकिन यहां मुझे क्या समझना है, वही ये करंट इलेक्ट्रिसिटी में था, ये करंट में था, और R is equal to one upon K L upon A, ये कहां समझूंगा सर, ये समझूंगा मैं हीट में, वो रेजिस्टिविटी वन अपॉन कंडक्टिविटी से कन्वर्ट होगी, ठीक है। सो आर वन कितना हो जाएगा, आर वन हो जाएगा sir one upon K one L one upon A one plus one upon K two L two upon K two, not K two, L two upon A two. And this is what, this is what we have been asking. ये रहा मेरा नेट थर्मल रेजिस्टेंस। अब अगर एरिया वन एरिया टू सेम है तो वो कॉमन ले लेना, L one upon K one plus L two upon K two हो जाएगा, सिंपल एज that. कोई दिक्कत हुई क्या? बड़ा सिंपल सा है, बहुत सिंपल सा है, देखो यही लिखा हुआ है। तो फाइनली उसने क्या किया, ये तो देखो मेरा इंडिविजुअल हो गया L one upon K one A one, L two upon K two A two, और ये जो नेट था इसको उसने क्या लिख दिया कि भाई टोटल लेंथ तो मेरी हो गई L one plus L two upon area, I am unaware, area अगर सेम मान रहे हो, एरिया उसने एक कोई जनरल ए मान लिया, ठीक है, और ये के को भी उसने एक जनरल के मान लिया, तो ये लिख दिया उसने L one plus L two divide by K into A is equal to L one upon K one into A plus L two upon K two into A, वही लिखा हुआ है, देख लो तुम्हारे सामने, आंखों के सामने है, ठीक है। और अगर अब पूछोगे सर ये कैसे आ गया, तो अगर एरिया एरिया सेम है तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये L one plus L two अगर लेंथ भी सेम है एल एल एल, तो ये टू रखेगा यहाँ पे, यहाँ टू हो जाएगा, यहाँ एल एल से कैंसिल हो जाएगा। सो फाइनली तुम भी देख सकते हो कि ये रिजल्ट क्या आएगा, K one K two upon K one plus A two K equivalent की बराबर आ जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, एकदम सही है। ये केस यहां से यहां बस तब आता है जब when L one is equal to L two is equal to L हो गया और A one is equal to A two हो गया। यही आंसर आएगा, कोई नहीं रोक सकता। और एक ऐसा कनेक्शन हो जाता है, ये सीरीज कनेक्शन है, ये सीरीज कनेक्शन है। ऐसे ही मैं पैरेलल कनेक्शन की भी बात करता हूं कि थर्मल कनेक्टिविटी जब पैरेलल में हो तब कैसे रिजल्ट आता है। तो पहले कैसे आता था, पहले one upon R equivalent one upon R one plus one upon R two थे, अभी भी वही रहेगा, अभी भी वही रहेगा, ठीक है। वन अपॉन आर इक्विवेलेंट छोड़ो, वन अपॉन आर वन और वन अपॉन आर टू क्या थे, तो वन अपॉन आर वन हो जाएगा सर वन अपॉन के एल बाई ए था, तो यहाँ पे ए ऊपर आ जाएगा और के आ जाएगा, A one K one upon L one plus A two K two upon L two. Simple, वही लिखा हुआ है, वही लिखा हुआ है। और लेंथ दोनों की सेम है, तो ये आ जाएगा K equivalent, K equivalent into A divided by L one, L one L two तो सेम ही है, तो एल ही हो गया, एल ही हो गया, ठीक है। अब देखो एल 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 कैंसिल हो जाएगा और ए की जगह A one plus A two आ जाएगा, तो यहाँ से तुम ये लिख सकते हो। सब सेम है, सब सेम है, एकदम वैसे ही है, बस थोड़ा ए और के और एल से थोड़ा यूज टू होना है। अगर यूज टू होगा तो फटाफट आंसर निकालोगे, ठीक है, ठीक है, ओके। अब चलते हैं नेक्स्ट convection में। तो देखो इतना ज़्यादा है नहीं convection, just need to understand कि क्यों होता है, उससे रिलेटेड कोई बहुत ज़्यादा मेजर कॉन्सेप्ट है नहीं। जो नेक्स्ट मेजर कॉन्सेप्ट आता है वो आता है radiation से, ठीक है, कि radiation किस वजह से होता है। Radiation uh, के कुछ लॉज हैं, Stefan Boltzmann constant, Stefan Boltzmann law है, प्रीवोस्ट थ्योरी है, उसके बाद फिर वेन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ है। ये कुछ स्टैंडर्ड थ्योरीज हैं जिनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आए हैं, हम देखेंगे अभी कैसे रिलेटेड आए हैं क्वेश्चंस, तो इसको भी फटाफट समझ लेते हैं। अब radiation का बोलना है कि energy is emitted by every object in the universe and this energy travels in space just like light. This process does not require any material और मीडियम फॉर हीट ट्रांसफर। क्यों बता रहा है हमें तो पता ही है। Note in the process of radiation heat energy is transferred in the form of electromagnetic waves. ये भी पता है यार, ईएम वेव्स के फॉर्म में रहता है इन द इंफ्रारेड रीजन, ठीक है। Therefore it has all the properties of electromagnetic waves. क्या ही दिक्कत है। आईआर नॉर्मली देखो बॉडीज जो होती है यूवी नहीं एमिट करती। देखो क्या है, आ, पहली चीज तो वेन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ अगर जब पढ़ोगे तो ये भी समझ में आएगा तुम्हें कि कोई भी बॉडी किसी भी टेम्परेचर पे वो हर एक वेवलेंथ छोड़ती है। मतलब सन की भी बात करूं मैं, मैं खुद की अपनी बात करूं तो मेरी बॉडी से पता है गामा radiation भी निकल रही है, यूवी भी निकल रही है, इंफ्रारेड भी निकल रही है, विजिबल लाइट भी निकल रही है, सब निकल रही है। लेकिन आ, जो क्वांटिटी है किस वेवलेंथ में ज़्यादातर वेव्स निकल रही हैं वो आईआर रीजन में आता है, वो यूवी रीजन में नहीं आता और ना ही आता है किसी और अन्य रीजन में, ठीक है। बहुत ही मिनिस्क्यूल अमाउंट ऑफ वो वेव्स निकल रही होंगी जिसका कोई फर्क भी नहीं पड़ता, ठीक है।
मेजर जो एनर्जी है वो आईआर रीजन में रहती है। आईआर एनर्जी मतलब तुम इंफ्रारेड रीजन जो कि हम ऑब्जर्व नहीं कर सकते, मतलब विबग्योर के भी और आगे की बड़ी वेवलेंथ की, बड़ी वेवलेंथ मतलब थोड़ी और कम एनर्जेटिक, उन इंफ्रारेड रेस के थ्रू हीट एनर्जी का बेसिकली एक्सचेंज होता है normal day to day life में। मतलब दूध गर्म से ठंडा हो रहा है तो वो आईआर वेव्स के थ्रू हो रहा है। ये इंपॉर्टेंट बात है समझने लायक। अब कुछ प्रॉपर्टीज है radiation की समझते हैं। All objects emit radiation simply because the temperature is above absolute zero. बिल्कुल एब्सोल्यूट जीरो के ऊपर, मतलब जीरो केल्विन से अगर तुम एक केल्विन पे भी चले गए ना तो भी तुम radiation अब्सॉर्ब भी करोगे और दोगे भी। मतलब यहाँ पे तो केस वही आएगा कि अब्सॉर्ब भी करना चाहिए, देने का तो सवाल ही नहीं होता, नहीं दोगे भी। जीरो केल्विन से ऊपर किसी भी बॉडी का टेम्परेचर है, मतलब जीरो केल्विन मतलब समझते हो minus two seventy three degree centigrade होता है, minus two seventy three point one six something, इतने डिग्री सेंटीग्रेड पे भी तुम एनर्जी दोगे, इतने डिग्री सेंटीग्रेड पे भी तुम एनर्जी, मतलब इससे जस्ट ऊपर पे भी तुम एनर्जी दोगे, ठीक है। And all objects absorb some of the radiation that falls on them from other objects. Maxwell, Maxwell, obviously Maxwell की चार इक्वेशंस ने ईएम वेव थ्योरी बनाई। Maxwell on the basis of his EM theory proved that all radiations are electromagnetic waves and their sources are vibration of charged particles in atoms and molecules. Obviously true. Uh, <clears throat> charges जब भी एक्सेलरेट uh, करेंगे, बेसिकली मोशन में रहेंगे, वाइब्रेशंस करेंगे, मतलब एक्सेलरेट करेंगे, तभी आपकी ईएम वेव्स जनरेट होती हैं और वही है सोर्स इनका। More radiations are emitted at higher temperature of a body and lesser radiations are emitted at lower temperature. That's the reason उसका टेम्परेचर हायर से लोअर की तरफ कम होता जाता है, ठीक है। Wavelength corresponding to maximum emission of radiation shifts for longer wavelength to shorter wavelength as the temperature increases. बिल्कुल सही बात है। जैसे कि मैंने तुम्हें बताया कि जैसे मान लो मैं दूध गर्म 70 डिग्री, 100 डिग्री, 120, ऐसे ही चालीस पचास पे, इवन तुम तुम चार सौ पाँच सौ डिग्री भी चले जाओगे तो भी जो गर्मी है वो इंफ्रारेड रेज में जाएगी। अब तुम टेम्परेचर बढ़ा के तुमने कर दिया मान लो भाई दस हजार, दस हजार, बारह हजार, तेरह हजार, सन के जितना टेम्परेचर कर दिया सरफेस पे, तो टेम्परेचर जैसे जैसे बढ़ाते जाओगे ना वैसे वैसे वो जो वेव्स निकल रही होंगी वो ज्यादा एनर्जेटिक निकल रही होंगी, मतलब ज्यादा एनर्जेटिक यानी उनकी वेवलेंथ रिड्यूस हो रही होगी। तो जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता जाता है जो वेव्स मैक्सिमम अमाउंट में निकलती हैं वो इंफ्रारेड ना होके वो और कम वेवलेंथ की तरफ, मतलब यूवी गामा के सेंट उसमें जाती जाती हैं, ठीक है। So this is what this point is saying. Radiation from body at normal temperature and pressure is predominantly infrared rays. This is important, you should remember it. Similar to light, thermal radiations can be reflected, refracted, diffracted and polarized. Obviously, जो thermal radiation है इन्हें रिफ्लेक्ट, रिफ्रैक्ट कर सकते हो और डिफ्रैक्ट भी कर सकते हो, पोलराइज भी हो जाती है। Radiation from a point source obeys inverse square law. Obviously <clears throat> देखो पॉइंट सोर्स का इनवर्स स्क्वायर लॉ से सिग्निफिकेंस ये है, जैसे मान लो <clears throat> ये आ, कोई पॉइंट सोर्स है, सनी है, इसकी रेटिंग जो है वो पी वॉट है, इसकी रेटिंग क्या है, पी वॉट है। अब ये पी वॉट का मतलब ये कि ये हर सेकंड कुछ P amount of energy release कर रहा है, हर सेकंड कुछ P amount of energy release कर रहा है पूरे स्फेरिकल रीजन में बाहर की तरफ, ठीक है, ओके। अब मैं अगर इसकी इंटेंसिटी पूछूं, यहां से आर डिस्टेंस दूर, यहां से आर डिस्टेंस दूर, इसकी मैं इंटेंसिटी यहां पे पूछ रहा हूं कि भाई इंटेंसिटी कितनी होगी मैं यहां खड़ा हूं तो, तो बेसिकली उतनी इंटेंसिटी होगी, मतलब ये जितनी भी एनर्जी है ना ये तब तक बट गई होगी। कैसे बट गई होगी भाई, ये पूरा जो स्फेरिकल रीजन है ना उसमें बट गई होगी, क्योंकि एक सेकंड में तो ये पी एनर्जी निकली, पी जूल एनर्जी निकली, वो ऐसे गई ऐसे गई ऐसे गई, वो बटती जा रही है, मतलब जितनी तुम्हें मिल रही है उतनी यहाँ पे भी यहाँ पे भी, मतलब उस पूरे स्फीयर पे सेम अमाउंट ऑफ एनर्जी, मतलब इसी की निकली हुई एनर्जी वो पूरी बट गई है, ठीक है। तो पूरी बट गई है तो बेसिकली यहाँ पे जो इंटेंसिटी रहेगी that is going to be, uh, depend, that can be actually given as intensity का फॉर्मुलेशन होता है energy per unit time per unit area. तो एनर्जी पर यूनिट टाइम तो पी है, तो P divided by per unit area कितना हो जाएगा, फोर पाई आर स्क्वायर पूरे स्फीयर का। तो ये दिखाता है जो इंटेंसिटी है ना वो आर स्क्वायर से इनवर्सली रिलेटेड होती है पॉइंट सोर्स के लिए। यही बोल रहा है radiation from a point source obeys inverse square law, मतलब intensity will be inversely related with R square. बहुत इंपॉर्टेंट फंडा है, इसको, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन आते हैं कि एक पॉइंट सोर्स इसमें भी आते हैं, वेव ऑप्टिक्स में भी आते हैं, आगे आप मॉडर्न फिजिक्स में जाओगे वहां पे भी कॉन्सेप्ट ये पूछा जा सकता है। तो पॉइंट सिंपली आपको समझ में आना चाहिए कि ये है क्या, क्या रेलेवेंस है इसका, कि radiation कैसे इफेक्ट कर जाता है। ठीक है सर, आते हैं आप किरचॉफ लॉ पे। किरचॉफ लॉ क्या बोलता है? किरचॉफ लॉ बोलता है कि the ratio of emissive power, word to word याद रख लेना, वर्ड टू वर्ड ही है पूरा। The ratio of emissive power to absorptive power is same for all bodies. हर एक बॉडी के लिए उसकी जो एमिसिव पावर और अब्सॉर्प्टिव पावर का जो रेशियो है वो सेम रहता है सारी बॉडीज के लिए, और वो किसके बराबर रहता है? वो रहता है emissive power of the black body के बराबर, वो रहता है emissive power of the black body के बराबर, ठीक है, and is equal to the emissive power of the black body. ये किरचॉफ का रूल है, तुम्हें वर्ड बाय वर्ड दिमाग में रखना है। अब एमिसिव पावर क्या होती है? Emissive power is basically energy radiated per unit area per unit time per solid angle along normal to the area, ठीक है। ये होती है आपकी एनर्जी, ये होती है आपकी emissive power. Absorptive power on the other hand क्या होती है? अब्सॉर्प्टिव पावर होती है energy absorb divided by energy incident, मतलब कितनी गिर रही है उसमें से तुमने कितना अब्सॉर्ब कर लिया। अब ये देखो टर्मिनोलॉजीज में नहीं जाना हमें, डायरेक्ट सीधे यार जो मेन थीम है उस पर चलते हैं। Prevost theory of heat exchange basically इसको भी देख लेते हैं, स्टेटमेंट है all bodies radiate thermal radiation at all temperature. Her temperature पे हर बॉडी थर्मल radiation एमिट करती है। तो अभी हमने जस्ट पढ़ा कि जीरो केल्विन से ऊपर होना चाहिए, जीरो केल्विन से जहां ऊपर हो मैं रेडिएट भी करूंगा और मैं अब्सॉर्ब भी करूंगा, ठीक है, okay. Besides a body also absorbs part of thermal radiation emitted by the surrounding bodies when this radiation falls on it. If a body radiates more than what it absorbs, अगर radiation ज्यादा आ, मतलब ज्यादा दे रहा है अब्जॉर्ब करने से, तो उसका टेम्परेचर गिर जाएगा, और ऑब्वियसली बात है अगर ज्यादा अब्जॉर्ब कर रहा है देने के अलावा तो टेम्परेचर बढ़ जाएगा, सिंपल एज दैट, ठीक है। अब आते हैं स्टीफेंस लॉ पे। स्टीफेंस लॉ से मेन कहानी यहाँ चालू होती है, जो फॉर्मुलेशन है बेसिकली, तो फॉर्मुलेशन है आपका भाई <clears throat> कि जो हीट करंट है that is sigma E A T raise to the power four. ये है सिंपल सा एक फॉर्मुलेशन जो कि, अ, स्टीफन का लॉ है, और बेसिकली यहीं से फाइनल वर्जन है उसका। एच यहाँ पे क्या कहलाता है, एच यहाँ पे भाई heat current D Q by D T, heat current. Sigma यहाँ पे एक, अ, बेसिकली कांस्टेंट है जिससे जो कि स्टीफन बोल्ट्जमैन कांस्टेंट कहलाता है, जिसकी वैल्यू five point six seven into ten to power minus eight होती है। E emissivity of the black body होती है, अगर मैं black emissivity of that particular body होती है, ब्लैक बॉडी की बात करूंगा तो ई की वैल्यू वन हो जाती है, इसकी, इसका वैल्यू जीरो से वन के बीच में लाया करता है। ए होता है सरफेस एरिया, ए होता है सरफेस एरिया, ठीक है, और टी होता है टेम्परेचर ऑफ द बॉडी। हालांकि तुम स्टीफेंस लॉ से डायरेक्ट तुम्हें क्वेश्चन दिखेंगे नहीं, मैंने पुराने सारे क्वेश्चंस देख लिए, स्टीफेंस लॉ से तुम्हें मोस्टली क्वेश्चंस नहीं आते, क्वेश्चंस आते हैं तो इसका जो नेक्स्ट वर्जन है जो कि न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग है उससे आते हैं, तो वो हमको देखना है, ठीक है। यह कहलाती है आपकी एमिसिविटी, एक बॉडी की एमिसिविटी और अब्जॉर्प्टिविटी सेम रहती है, ठीक है। अब आओ एक, एक और चीज बस मैं तुम्हें बताना चाह रहा हूं, वो देख लो कि बॉडी नॉर्मली क्या होगा उसके साथ, वो इस पे डिपेंड करती है कि, अ, जो नेट हीट करंट है ना, that is going to be sigma E A, T body का टेम्परेचर है, T raise to the power four minus T naught surrounding का टेम्परेचर, ठीक है। तो वो, अ, अब्सॉर्ब भी कर रहा है और वेरिएशन कैसे हो रहा है, टी की पावर फोर में, याद रखना जो हीट करंट है, अ, जो किससे वेरी हो रहा है, टी टेम्परेचर की पावर फोर में, ठीक है। न्यूटन यहीं पे मात खा गया था स्टीफन से कि न्यूटन ने वेरिएशन सिंगल हैंडेडली ले लिया, मतलब उसने बोला था जो हीट करंट रहेगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा टेम्परेचर पे, जो कि नहीं। यहाँ पे हीट करंट कैसे टी की पावर फोर से वेरी कर रहा है, ओके। और यहाँ पे बेसिकली ये चीज बस ये बता रही है कि if a body temperature is T, body का टेम्परेचर मान लो T and surrounding temperature is T naught, तो अल्टीमेटली होगा क्या कि बॉडी, अ, आपका ज्यादा टेम्परेचर पे होगी, ज्यादा टेम्परेचर पे होगी तो हीट एमिट आउट करेगी, कम टेम्परेचर पे होगी तो हीट अब्सॉर्ब करेगी। सिंपल समझ में आया? तो ये केस बस वही बता रहा है कि अगर ये जो एक सेक्शन देख रहे हो तुम सिग्मा ये, अ, T raise to the power four, ये दिखा रहा है कि बॉडी एमिट आउट कितना कर रही है, और वही sigma E A T naught raise to the power ये दिखा रहा है कि वो अब्सॉर्ब कितना कर रही है, ठीक है। तो अगर एमिट ज्यादा कर रही है, अब्सॉर्ब कम कर रही है, तो तापमान घटेगा, तापमान कम होता जाएगा। अगर एमिट, अ, कम कर रही है और अब्सॉर्ब ज्यादा कर रही है तो ऑटोमेटिकली नेगेटिव हो जाएगा, ये दिखाएगा कि भाई टेम्परेचर उसका बढ़ेगा, ठीक है। सो ये सिंपल सा गेम है, ये फॉर्मुलेशन आप समझ जाओ। और अब बात करते हैं हम न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग की। न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग बड़ा ही इंपॉर्टेंट, ये डेरिवेशन है, लेकिन डेरिवेशन में हमें जाना नहीं, हम फाइनल रिजल्ट पे पहुंचते हैं। तो रिजल्ट बेसिकली ये बोलता है कि जो आपका टेम्परेचर का चेंज होगा with respect to time, that is going to be directly proportional to the Temperature difference. जो भी टेम्परेचर डिफरेंस है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहता है, ठीक है, एक नेगेटिव साइन के साथ, एक नेगेटिव साइन के साथ, ठीक है। So D T upon D T, negative sign इसलिए क्योंकि टेम्परेचर का चेंज है बॉस और टेम्परेचर डिक्रीमेंट हो रहा है, ठीक है। So minus D T by D T is equal to K into T minus T naught, T minus T naught, okay. So यहां से चीज समझ में आता है। इसका अगर मैं फाइनल रिजल्ट लिखूं तो देखो इंटीग्रेशन से रिजल्ट आ जाता है और कुछ इस हिसाब का रहता है, natural log T minus T O, T initial से T final is equal to minus of K into T, ठीक है। नेचुरल लॉग हटा दोगे अगर आप, नेचुरल लॉग हटाते हो तो बेसिकली ये रिलेशन आ जाता है T F minus T O divided by T I minus T O is equal to E raise to the power minus of K into T, ठीक है। इसको उधर ले जाओ, ये बेसिकली क्या है, ये final temperature of the body है, ये फाइनल बॉडी टेम्परेचर है, ये था इनिशियल बॉडी टेम्परेचर और ये है टेम्परेचर ऑफ सराउंडिंग, ठीक है, ओके। और ये क्या है, टी क्या है, टी इज बेसिकली टाइम, ठीक है। सो क्या हमें सर ये याद रखना है? हाँ जी बिल्कुल, आपको याद रखना है, आपको ये चीज याद रखनी है, ये चीज आप याद रखोगे तभी ये फाइनल आंसर कर पाओगे। इससे रिलेटेड अभी क्वेश्चन कराऊंगा मैं। देखो NEET 2021 में आप बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और ये उस मेथड से थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से मैं बताऊंगा, चलो देखते हैं। एक कप ऑफ कॉफी है जो कि 90 से 80 तक गिरी, कितने मिनट में? टी मिनट्स में। टी मिनट में ये 90 से 80 तक गिरी। When the room temperature is 20 degree centigrade, okay, the time taken by a similar cup of coffee to cool from 80 to 60, 80 से 60 आने में at a room temperature same at 20 degree centigrade is. तो देखो इसमें क्या फंडा यूज करने वाला हूं मैं। <clears throat> आपने अभी जस्ट मैंने आपको बताया ना, d capital T by d small t is directly proportional to how much, is equal to K of delta T, मतलब टेम्परेचर का जो डिफरेंस है, टेम्परेचर का जो डिफरेंस है, temperature of the body minus temperature of the surrounding, इसके बराबर है। अब मैं इसी d capital T upon D T को डेल्टा के टर्म्स में कंपेयर करूंगा, ठीक है। इसको मैं डेल्टा के टर्म्स में समझूंगा, इसी चीज को मैं यूज करूंगा। कैसे यूज करूंगा इसको? डेल्टा के टर्म्स में यूज करूंगा। यहां पे डी की जगह मैं डेल्टा लूंगा, ठीक है। और ये अजम्पशन मैं इसलिए मान सकता हूं क्योंकि देखो न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग जो है वो बेसिकली आपका एक्यूरेट तो है नहीं, ठीक है। वो तब वैलिड है जब बेसिकली टेम्परेचर आपका ही 70 80 60 में हो, ठीक है। मतलब बॉडी का टेम्परेचर और सराउंडिंग का टेम्परेचर में 60 70 से ज्यादा का गैप नहीं होना चाहिए, तब वो वैलिड ही नहीं है, ठीक है। तो देखो delta capital T upon delta small t will be equal to K is equal to T minus T S. ये रहा मेरा न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग और इसी को मैं यूज करूंगा। नेगेटिव साइन लेना चाहो तो ले लो, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो <clears throat> करूंगा क्या, जब 90 से 80 गया, जब 90 से 80 गया, कितनी देर में गया? टी मिनट्स में गया, ठीक है। तो 90 से 80 गया तो डिक्रीमेंट कितना हुआ? नेगेटिव साइन तो ऑल्टर हो जाएगा कि फाइनल माइनस इनिशियल करूंगा, नेगेटिव नेगेटिव कैंसिल हो जाएगा, तो मतलब 10 का डिक्रीमेंट हुआ, 10 डिग्री सेंटीग्रेड, और कितनी देर में हुआ? टी टाइम में, ठीक है। और ये किसके बराबर हो जाएगा? ये हो जाएगा sir K into sir temperature of the body क्या लूं, तो टेम्परेचर ऑफ द बॉडी उस केस में आप इन दोनों का मीन लोगे, इस सिनेरियो में इन दोनों का मीन हो जाएगा। तो मीन क्या होगा? मीन हो जाएगा 90 प्लस 80 बाय 2 यानी 85, ठीक है सर। तो पहले केस में मैं लूंगा 85 माइनस सराउंडिंग का टेम्परेचर कितना है, 20 दिया हुआ है, ये रहा सराउंडिंग का टेम्परेचर, तो 85 माइनस 20, ठीक है, ओके सर, समझ आ गया। देख लो 2021 में आया है। देन उसके बाद नेक्स्ट केस में क्या करूंगा, यही सेम चीज दूसरे केस में भी अप्लाई करूंगा। दूसरे केस में क्या है, 80 से 60 गया, 80 से 60 वही वापस 60 माइनस 80 तो नेगेटिव कैंसिल हो जाएगा, तो 20, 20 डिग्री सेंटीग्रेड का सर गैप आया, और कितने टाइम में, यही तो पता करना है कितना टाइम है, तो इसको मैं टी डैश बोल देता हूं, ये टी डैश निकालना है टी के टर्म्स में, ठीक है। This is going to be equal to K into, यहां पे क्या करूंगा, इन दोनों का मीन ले लूंगा, तो इन दोनों का मीन कितना आ रहा है, 80 और 60 का मीन तो 70 होगा ना सर, हाँ जी बिल्कुल सही बोला आपने, ये 70 हो गया, तो ये हो जाएगा 70 minus surrounding temperature is 20, I think this is clear, ठीक है सर, ओके। ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 50, वो 20 को कैंसिल कर देगा, और बेसिकली नहीं भी करेगा तो आप देखो अब, अब इन दोनों को डिवाइड करना है, अब इन दोनों सिचुएशंस को डिवाइड करना है, ठीक है। के से के गया, 10 डिग्री सेंटीग्रेड, 10 डिग्री सेंटीग्रेड चला जाएगा, ये 2 इसमें मल्टीप्लाई होगा, टी डैश ऊपर चला जाएगा, तो फाइनली देखो क्या निकल के आ रहा है, T dash by two T, ये टी डैश ऊपर चला जाएगा, T dash by two T is equal to eighty five minus twenty is, eighty five minus twenty तो सर होता है sixty five, sixty five divided by seventy minus twenty ये तो सर 50 होता है, बिल्कुल सही। ये जाएगा 13 से, ये जाएगा 5 10 से, ये जाएगा 5 से, सो टी डैश की सर वैल्यू आ रही है मेरी thirteen by five times T. क्या ये ऑप्शन है? क्या ऑप्शन है? हाँ जी सर, ऑप्शन नंबर बी है और यही मेरा करेक्ट आंसर भी है। समझ आया? देखो कितनी इजीली आंसर निकाल दिया। ये फॉर्मुलेशन पता होना चाहिए, ये फॉर्मुलेशन पता है तो तुरंत आंसर निकाल दोगे, ठीक है। समझ में आया? एग्जैक्ट ये देखो कंपैरिजन करने में ये फॉर्मूला यूज करोगे, कंपैरिजन करने में ये फॉर्मूला यूज करोगे, एग्जैक्ट टाइम निकालना है तो फिर ये फॉर्मूला यूज करोगे, ठीक है। तो वहां पे ये, अ, 90 से 80 गया तो 80 उस 90 उसका इनिशियल था, 80 बाद में था, ये 20 20 था और यहां से तुम निकालते, ठीक है। एग्जैक्ट टाइम निकालना रहेगा तो ये फॉर्मूला, कंपेयर करना रहेगा तो इस फॉर्मूले को, दोनों ही फॉर्मूले याद रख लो, ओके, ठीक है सर। चलो आगे बढ़ते हैं। वेन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ। अब वेन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ क्या है? तो वेन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ बेसिकली ये बोलता है कि अगर when a body is heated it emits radiations of all wavelength, जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर किसी में एनर्जी रहेगी, किसी में भी, अ, तापमान है तो वो हर एक वेवलेंथ एमिट करता है। अब मुद्दे की बात यह आती है कौन सी वेवलेंथ सबसे ज्यादा भेजता है वो, वो उसमें डोमिनेशन कौन सी वेवलेंथ का होता है। तो वेन्स लॉ बेसिकली ये बोलता है कि ये जो आप लॉ देख रहे हो इससे अकॉर्डिंग ये समझ में आ जाएगा कि जो वेवलेंथ तो सबसे मैक्सिमम मात्रा में देगा ना, उसका और टेम्परेचर जो है बॉडी का उसका मल्टीप्लीकेशन एक कांस्टेंट रहता है। मतलब तुम ये समझ सकते हो कि जो मैक्सिमम अमाउंट में जिस वेवलेंथ को भेजेगा वो बेसिकली बी अपॉन टी के बराबर होगी, जहां बी की वैल्यू ये दी हुई है जिसे वीन्स कांस्टेंट बोलते हैं, ये भी बता दी भैया कितना अच्छा था, देखो बी की वैल्यू बता दी उसने, बी की वैल्यू बता दी, तापमान जो भी रहेगा टेम्परेचर बॉडी का वो डिवाइड कर देना, तुम्हें वो पता चल जाएगा वो वेवलेंथ जिसपे मैक्सिमम वेवलेंथ मतलब मैक्सिमम इंटेंसिटी रहेगी, ठीक है। तो वेन्स डिस्प्लेसमेंट कर्व कुछ इस तरीके का था, ये रहा वेन्स डिस्प्लेसमेंट कर्व कुछ इस तरीके का, इस हिसाब से रहता है। तो इस, इस टेम्परेचर पे तुम देख सकते हो मैक्सिमम वेवलेंथ ये वाली है। अब ये जहां पे भी आ रही है ना, ये रहा, ये रहा इस लेंथ की मैक्सिमम वेवलेंथ। जैसे जैसे तुम टेम्परेचर बढ़ाते जाओगे, सॉरी टेम्परेचर क्या कर रहे हो, हाँ टेम्परेचर तुम वेवलेंथ बढ़ रही है ना, टेम्परेचर तुम रिड्यूस करते जाओगे। टेम्परेचर की वैल्यू तुमने टी थ्री से अब टी टू कर दी और टी वन कर दी, यहाँ टेम्परेचर है, वाई एक्सिस के अलोंग टेम्परेचर प्लॉटेड है। तो जैसे जैसे तुमने टेम्परेचर की वैल्यू कम करती गए, नहीं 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 ये नहीं है, ये तो इंटेंसिटी ही है, ये इंटेंसिटी टेम्परेचर नहीं है, this is intensity only, temperature is over here कि जो टी वन की वैल्यू है that is actually the least, ये टेम्परेचर से इनवर्स रिलेशनशिप होता है। तो जैसे जैसे मैं तापमान बढ़ाता जाऊंगा तो जिस वेवलेंथ की वैल्यू ज्यादा है ना वो मैक्सिमम की तरफ जाएगी। मतलब यहां पे देखो ये वाली वेवलेंथ मैक्सिमम पे आ रही है, यहां पे बीच का टेम्परेचर तो ये वाली आ रही है, टेम्परेचर और बढ़ा दिया तो छोटी वेवलेंथ की आ रही है, समझ रहे हो। मतलब ये दिखाता है कि जब बॉडी का टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, जैसे सन जैसा है, तो कौन सी वेवलेंथ वो एमिट करता है, वो छोटे रीजन्स कम वेवलेंथ वाली रेज एमिट करता है। कम वेवलेंथ वाली कौन सी होती है, हाईली एनर्जेटिक होती है, क्योंकि एनर्जी कैसे होती है, high H C by lambda. तो वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ तुम ऐसे भी समझ सकते हो, इस तरीके से समझ सकते हो। ये रहा पूरा एनालिसिस, आई थिंक आपको समझ में आया। टी वन की value less than T two is less than T three, ठीक है, ओके सर। आओ वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ नहीं, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन करते हैं। पावर रेडिएट, बहुत प्यारा क्वेश्चन है यार ये, लेकिन power radiated by a black body is P. Power radiated जो हुआ है वो पी है। It radiates maximum energy at wavelength lambda naught. इसमें वेन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ यूज हो रहा है। वो maximum radiates maximum energy at wavelength lambda naught. भाई वो पूरी अपनी मैक्सिमम एनर्जी किस पे, कौन सी वेवलेंथ के थ्रू भेज रहा है, लैम्डा नॉट। मतलब इसका मतलब सबसे ज्यादा वेवलेंथ कौन सी दे रहा है, लैम्डा नॉट दे रहा है, ठीक है, okay. If the temperature of the black body is now changed, तापमान अब बढ़ा, कदम चेंज कर दिया, so that it radiates maximum energy at wavelength three by four times lambda naught, the power radiated by it becomes n times P. What is the value of n?
कंफ्यूज एकदम, बच्चा तो घबरा गया था क्वेश्चन देखी भाई ये आया कहाँ से, ये हीट का है तो कौन सी हीट से आया, मेरे को समझ ही नहीं आ रहा। और बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, बड़ा सिंपल सा आंसर है, देखो बताता हूँ। <clears throat> यहाँ वेन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ है और स्टीफन कांस्टेंट दोनों का यूजेज है। वेन्स डिस्प्लेसमेंट क्या बोलता है, पहले इसने बोला जब भाई एक समय वो पावर पी थी ब्लैक बॉडी की और वो रेडिएट कर रहा था maximum energy wavelength lambda naught से, मतलब लैम्डा नॉट की सबसे ज्यादा वेवलेंथ एमिट कर रहा था, तो यहाँ पे वेन्स डिस्प्लेसमेंट इससे समझ में आना चाहिए। और बाद में जब तापमान बढ़ा है तो अब कौन सी वेवलेंथ दे रहा है, अब वो three by four times lambda naught, मतलब पहले से लैम्डा नॉट कम होगी, मतलब तापमान डेफिनेटली बढ़ेगा, तापमान डेफिनेटली अब बढ़ेगा, बिल्कुल सही बात। तो ये दोनों ऑप्शन तो पहले ही कम हो गए, क्योंकि ये बोल रहे हैं कि, अ, तापमान बढ़ेगा तो भाई पावर तो पहले से ज्यादा होनी चाहिए, पावर पहले से ज्यादा होनी चाहिए। समझ में आ रहा है कुछ, समझ में आ रहा है? तो भाई ये दोनों तो पहले कैंसिल हो गए, चार बटे तीन और दो सौ छप्पन बटे इक्कीस में आंसर आएगा। अब देखो इक्यासी में, <clears throat> अब इसके लिए मैं क्या करूंगा, वेन्स कांस्टेंट यूज करूंगा कि भाई सिंपल सी चीज T one is to T two जो हो जाएगा वो मेरा lambda two is to lambda one के बराबर होगा। Simple, lambda into T constant है, ठीक है। सो टी वन मुझे नहीं पता, टी वन पता है क्या, टी वन नहीं पता, टी टू पता है, टी टू भी नहीं पता, मुझे लैम्डा टू और लैम्डा वन पता है। तो लैम्डा टू की वैल्यू कितनी है, तीन बटे चार ऑफ लैम्डा, ये होगी three by four times lambda naught divided by lambda naught. Lambda naught lambda naught cancel, ये कितनी, इसकी वैल्यू आ रही है थ्री बाय फोर। सर इसका निकाल के आप क्या करना चाह रहे हो, इसका निकाल का मैं ये बताना चाह रहा हूं कि the power radiated by black body पता है कितना होता है, पावर क्या था होता है भाई, पावर होता है तुम्हारा D Q by D T, जो हीट करंट है वही पावर है, जो हीट करंट है, हीट क्या पढ़ा था, sigma E A T raise to the power four, यही बोला था ना, यही तो बोला था स्टीफन ने, this is what Stefan told. E की वैल्यू ब्लैक बॉडी के लिए वन हो जाएगी तो एच, एच हो जाएगा sigma A T raise to the power four, simple. यहां से क्या समझ में आ रहा है, जो हीट है, हीट करंट क्या होता है, heat current is D Q by D T, rate of change, uh, energy absorption या radiation, बेसिकली ये पावर ही तो होता है। तो पावर यहां से क्या देख सकते हो, पावर भैया T raise to the power four के डायरेक्टली रिलेटेड है, power is directly related to T raise to the power four. तो पहले बताया जब ये भेज रहा था तब तापमान टी वन था और तब पावर कितनी थी, पी थी। अब बाद में जब टेम्परेचर टी टू हो जाएगा और वेवलेंथ ये छोड़ेगा three by four times lambda naught, तो पावर कितनी होगी। तो यहां पे वही गेम करना है कि P one is to P two जो होता है वो T one is to T two की पावर चार से रिलेट होता है। समझ आया? अब T one is to T two कितना है, थ्री बाय फोर, पी टू की वैल्यू कितनी है, हमें actually P two is to P one निकालना है, तो P two is to P one कितना हो जाएगा, नेक्स्ट पेज पे करते हैं, P two is to P one जो हो जाएगा that is going to be T two is to T one raise to the power four. ये है मेरा एन टाइम्स पी और ये है पी, और इसकी वैल्यू कितनी है, टी टू की वैल्यू कितनी हो गई, टी टू की वैल्यू हो गई मेरी T two is to T one कितना आ रहा है? T one is to T two तीन बढ़े जाती, T one is to T two four by three की पावर फोर, फोर इंटू फोर सोलह, सोलह गुणे चार चौसठ, चौसठ गुणे चार दो सौ छप्पन, तीन गुणे तीन नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी, eighty one, two fifty six is to eighty one मेरी एन की वैल्यू आ रही है बॉस। देख लो ऑप्शन है क्या? हाँ जी सर ऑप्शन है, ऑप्शन है, बिल्कुल है, ठीक है, समझ आया। NEET 2018 का क्वेश्चन था। अगला सवाल, अगला सवाल मैं नहीं बताऊंगा, तुम ही कर लोगे यार, कितना सिंपल है, क्या पूछ रहे हैं। Net effective thermal conductivity of the composite rod बताना है। दोनों रॉड्स कैसे हैं? पैरेलल में है, दोनों रॉड्स पैरेलल में, बच्चा बच्चा बता देगा। One upon R is equal to one upon R one plus one upon R two, कितना ईजी है, आराम से बता दोगे, ठीक है। 2017 का क्वेश्चन है। 2016 का क्वेश्चन क्या है? A piece of ice falls from a height h so that it melts completely. Only one quarter of the heat of the heat produced is absorbed by the ice and all energy of ice gets converted into heat during its fall. The value of H is, simple ही बोल रहा है, आइस है, H height नीचे गिरी और H height नीचे गिरी तो भाई नीचे गिरेगी तो उसके पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक में कन्वर्ट होगी, तो वही एनर्जी है पोटेंशियल पूरी जो काइनेटिक में कन्वर्ट होगी। अब बोल रहा हूँ उसी एनर्जी का एक बटा चार उसने अब्जॉर्ब कर लिया, पूरा मेल्ट हो गया और बाकी सब इधर उधर चलेगी। तो कितनी एनर्जी इसके पास रहेगी जब ये नीचे गिरेगी? Obviously half M V square M G H, ठीक है, इस एम जी एच का एक बटे चार उसने अब्जॉर्ब करके पूरा मेल्ट हो गई, वही बोला ना, one by four is of the heat produced is absorb by the ice and all energy of ice gets converted into heat during its fall. The value of H is, पूरी की पूरी ice and is absorb by the ice, पूरी आइस ने अब्जॉर्ब कर ली। अब हमें एच की वैल्यू बतानी है, ठीक है, तो पूरी की पूरी उसने आइस ने अब्जॉर्ब कर ली, मेल्ट हुआ नहीं हुआ वो सब छोड़ो, मेल्ट तो वही होगा ऑब्वियसली, तो अब्जॉर्ब कर ली, तो कितनी जितना भी मास था वो पूरा मेल्ट हो गया, तो M into L F, इससे निकलती है ना मेरी एनर्जी, इससे मेरी निकलती है एनर्जी जब भी मैं फ्यूजन की बात करूं, आइस से वाटर कन्वर्जन करूं, तो लेटेंट हीट ऑफ आइस दी हुई है three point four into ten to power five, M से एम कैंसिल हो जाएगा, मुझे एच की वैल्यू पता करनी है, एच की वैल्यू देखो कितनी आ रही है, four, four by ten, four by ten G आ जाएगा इधर, और एल एफ की वैल्यू कितनी है three point four into ten to the power four, so three point four into ten to the power five. देखो ये जाएगा, इसका चार हो जाएगा, फोर थ्री ज़ा twelve, sixteen, one carry over, तो thirteen point six into ten raise to the power four, ठीक है, और एक जीरो दे दूंगा तो वन थर्टी सिक्स किलोमीटर, ये आ गया मेरा answer, option number B one thirty six kilometre. समझ में आया? देखो कितना ओरली है, इतनी एनर्जी थी, इसका एक बटा चार कन्वर्जन में चली गई, एम एम कैंसिल हो गया, तुरंत आंसर आ गया। ऐसे ही आते सवाल यार। दूसरा, coefficient of linear expansion of brass and steel rod are alpha one and alpha two. Length of steel and brass rods are L1 and L2 respectively. If L2 minus L1 is maintained same at all temperature, which are the following relation happen? वो बोल रहे हैं L2 और L1 के बीच की दूरी हमेशा मेंटेन्ड है, तो कैसे निकालोगे? देखो L2 dash will be equal to L2 initial 1 plus alpha delta T, ठीक है, या फिर इसको ऐसे समझ लो, यही था ना temperature, L two plus L two alpha delta T, बिल्कुल ऐसी L one dash will be equal to L one plus L one alpha, delta T, ठीक है। अब वो बोल रहा है L two minus L one हमेशा सेम रहेंगे, तो वही तो कर दो, वही कर दो। L two dash minus L one one ये भी सेम रहेगा, तो इसको मैं कांस्टेंट के बोल दे रहा हूं, is equal to L two minus L one, ये भी कांस्टेंट के रहेगा, और यहां पे आ जाएगा plus L two alpha delta T minus L one alpha delta T, simple, ये आ गया। अभी के से के cancel, delta T delta T delta T delta T cancel हो जाएगा, तो फाइनली क्या रिजल्ट आएगा, L two alpha two will be equal to L one alpha one. देख लो ये रहा result, simple as that. Simple वही बोला क्वेश्चन है, वही निकाल दिया। 2016 का क्वेश्चन, कौन सा ऑप्शन है, alpha one L one is equal to alpha two L two, simple. Okay ठीक है, समझ आया। तो भाई लोगों इसी के साथ we will have to close this session. I suppose आप सभी को बहुत मजा आया होगा, काफी एनर्जेटिक सेशन था, और यार अगर अच्छा लगा प्लीज़ थम्स अप देना, ताकि और लोगों को पता चल सके कुछ अच्छा चल रहा है। और जैसा मैंने आपको बोला था, कम समय में सारी चीज़ें मैंने अपनी पूरी कोशिश की कि मैं आपको entire heat thermal properties of matter समझा पाऊँ। I suppose you are clear with all the things. बहुत अच्छा सा एक क्विक रिवीजन हो चुका है आप लोगों का, क्वेश्चंस भी देख लिया आपने। इससे और ज़्यादा आपको क्वेश्चंस देखने हैं तो संडे को हम लाइव सेशन करेंगे, तब आप देख सकते हो और तब आपको एक बहुत अच्छा आइडिया भी मिल जाएगा। तो इसी के साथ thank you, bye bye for and thanks a lot for attending the session. मिलते हैं अगले लेक्चर में, till then bye bye and thank you and happy learning.